स्वागत है आपका। संतुलन कैसे पाएं कि कहाँ कृष्ण मोड, कहाँ राम मोड?
जब हम श्री राम की बात करते हैं तो मर्यादा पुरुषोत्तम, जब हम कृष्ण की बात करते हैं तो लीला पुरुषोत्तम।
हमारे यहाँ कितनी उदात्त परंपरा है कि मैं शिव को या गणपति को रजाई सिलते हुए दिखा सकता हूँ, पर अब वो उदात्तता नहीं दिखती है।
अभी ज्ञानी अज्ञानी के साथ कैसे डील करेगा बताइए।
उत्तर भारत में घरों में एक Garuda Puran को छोड़ के बाकी किसी पुराण को रखने की प्रचलित मनाही नहीं है। Mahabharat रखने की बड़ी मनाही है। इसकी वजह क्या है इस मान्यता की?
शास्त्र बहुत ही भयानक है। शास्त्र की जो कहानियां हैं घर में विस्फोट हो जाएगा।
आप डॉक्टरी की पढ़ाई कर रहे थे, फिर ये मिड करियर आपने लाइन चेंज कर ली।
I knew what I didn't want to do, कि ये मुझे नहीं करना है, लेकिन क्या करना है मुझे पता नहीं था।
Chief belief officer
For five years with Mukesh Ambani.
सीधे मुकेश भाई के साथ।
हाँ,
बताइए कुछ हमें Mukesh Ambani के बारे में, हमने तो सिर्फ टीवी पे देखा है।
उनके जैसा विजन मैंने किसी के पास नहीं देखा, जिसको संस्कृत में कहेंगे गरुड़ दृष्टि, टू सी फ्यूचर।
तर्क गढ़ा जाता है कि हमारी उदारता और सहिष्णुता का फायदा उठाकर हमारा क्रमिक दमन किया गया, इसलिए वीरता दिखाने का वक्त है।
ये रिवेंज स्टोरी बॉलीवुड हॉलीवुड की कहानी है, शास्त्रों में नहीं लिखा है ये।
ज्ञान और ज्ञान से करुणा और उदात्तता की बात कर रहे हैं, लेकिन आपके कुछ Twitter पे स्क्रीनशॉट वायरल हुए जिसमें आप क्रोध में नजर आए।
लोगों को चढ़ाना हमें भी आता है, हम भी चढ़ाते हैं, तो आप भड़क जाते हो। आजकल के ज़माने में सबको चिल्लाना बहुत आसान है। मेरे पुराने tweets जो मैंने डिलीट कर चुके हैं अभी भी लोग देखते हैं, इंक्लूडिंग your boss.
अ, मैं ये जानना चाहता हूँ कि हमें ईश्वर क्यों चाहिए?
दूसरों को, तुम्हें नहीं चाहिए, दूसरों को चाहिए।
पर ये वाम और दक्षिण पंथ का झगड़ा वहां भी है क्या?
दोनों इंपॉर्टेंट है। नेचर लव्स डाइवर्सिटी।
पूरे वर्ल्ड में हम का, काफ़ी काफ़ी जगह देखते हैं समलैंगिकता पे बात होती है।
आप अगर मथुरा जाओ और ब्रजभूमि जाओ तो वहां गोपेश्वर महादेव जी हैं। तो शिव जी को कोई, हम बोलते हैं माचो शिव जी, माचो शिव जी, वहां नथ लगा के बैठे हुए हैं महाराज करने के लिए। उनको टेंशन नहीं है कि मैं हाँ स्त्री रूप ले लूंगा। विष्णु की बात कहे तो मोहिनी का रूप ले रहे हैं, उनको कोई टेंशन नहीं।
राम के दो गुरु थे, वशिष्ठ और विश्वामित्र।
जो वशिष्ठ होते हैं उनको थियोरेटिकल नॉलेज देते हैं आश्रम के अंदर, और विश्वामित्र जो होते हैं उनको प्रैक्टिकल नॉलेज देते हैं, उन्हें जंगल में लेके जाते
सर, हनुमान जी के जन्म स्थान को लेकर काफी विवाद है सर। अरुणाचल वाले अपना दावा पेश करते हैं, कर्नाटक वाले अपना, महाराष्ट्र में अपना है, गुजरात।
हैं। हाँ,
क्या चाहते हो, किस राज्य में इन पे मुकदमा चाहते हो, बस ये बता दो।
स्थान के अलावा जाति को लेके भी होता है। योगी जी ने भी बोला था चुनाव से पहले कि उनकी जाति दलित है, तो आपकी नज़र में उनकी जाति क्या थी?
मरवाना चाहते हैं।
तयशुदा नियम टूटते रहें, चेहरे नजर आते रहें, उनकी विविधता दिखती रहे। ये विविधता हमें हमारे इर्द गिर्द की प्रकृति सिखाती है। और ये जो गंभीरता का बहुत खराब अभिनय करने वाले Lallantop newsroom के लोग हैं, कतई नहीं सिखाते हैं। नमस्कार, मेरा नाम सौरभ है। Guest in the newsroom के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है। आज हमारे बीच एक अध्यापक हैं। अध्यापक परंपरागत सेंस में नहीं कि माट साहब आएंगे और आपको बताएंगे कि पाइथागोरस की थ्योरम कैसे सिद्ध की जाती है। इससे बालक ने स्थापित कर दिया कि दसवीं तक तो दीदा लगा के पढ़ा है। मास्टर साहब हमें ये बताएंगे कि हमारे पुरखे अलग-अलग वक्त में जो पौराणिक गाथाएं हैं, जो धर्म का बहुत लचीला, बहुत व्यापक, बहुत विशाल स्वरूप है, जिसकी कई व्याख्याएं संभव हैं, उनके बारे में उन्होंने अपने तई कैसे पढ़ाई लिखाई की और फिर कैसे उनको बांचा। Guest in the newsroom में हमारे मेहमान हैं devdutt pattanaik. बहुत बहुत स्वागत है आपका Lallantop के newsroom में। मैं आपको सर की जगह भाई साहब कहूं तो कोई ऐतराज तो नहीं?
देवदत्त बोलिए, सिंपल
देवदत्त बोलूं, चलिए ये भी सही है, जिसमें आपकी सहजता हो। देवदत्त जी कह देता हूं, मुझे थोड़ा सा अटपटा लगेगा।
देवदत्त,
आप या तो जी ले लीजिए या भाई साहब ले लीजिए, हैं क्या कहूं, जो पसंद हो।
जो आपको पसंद है।
भाई साहब ही ठीक है फिर तो। हमारे यहाँ भाई साहब ये कहा गया ना, एक अक्षरा प्रदाता गुरु, और आपकी तो हमने इतनी पोथियां पढ़ी हैं, तो इस उस कृतज्ञता के भाव से वो शब्द आ रहा है। आप डॉक्टरी की पढ़ाई कर रहे थे, हैं, घर वाले बहुत खुश होंगे क्योंकि हमने सुना है जो लोग डॉक्टरी पढ़ते हैं कि शुरू में रगड़ा पट्टी बहुत होती है, पहले एंट्रेंस निकालो, फिर मेडिकल कॉलेज, उसके बाद नीट पीजी, जिसके लिए अब अगले एकेडमिक ईयर से नया एंट्रेंस का तरीका भी आ रहा है, एम्स वालों को निर्देश दे दिया गया है, और फिर धीमे धीमे वकील और डॉक्टर, जितना पुराना हाथ उतनी सधी हुई प्रैक्टिस। फिर ये मिड करियर आपने लाइन चेंज कर ली, तो घर वालों ने क्या कहा सबसे पहले ये बता दीजिए।
अ, उनको समझ नहीं आ रहा था मैं क्या कर रहा हूँ, कि because मैं मेडिसिन पढ़ा और उस ज़माने में एंट्रेंस एग्ज़ाम्स नहीं थे, बम्बई यूनिवर्सिटी में नहीं होता है, तो अगर आप बॉम्बे के डोमिसाइल हो तो अच्छे मार्क्स मिले तो मेडिकल कॉलेज ज्वाइन कर लिए।
जी। ओके।
उस समय ये ऑल इंडिया एंट्रेंस वेंट्रेंस कुछ नहीं था।
ये किस ज़माने की बात है?
हम बहुत बूढ़े हैं, हम यंग दिखते हैं लेकिन हम not that young. <laughs> So this is ninety, I, eighty eight.
ये एटीज़ नाइन्टीज़ की बात होगी।
So I did my medicine in 88. तो बॉम्बे यूनिवर्सिटी में ग्रैंड मेडिकल कॉलेज है, तो वहाँ पे मैंने, मुझे एंट्रेंस मिल गया, I got in and, uh,
जी।
I did very well, I was amongst the top students. तो सर्जरी uh, की सीट थी एमएस uh, करने के लिए, but I decided not to do it. एक डिसीजन ले लिया क्योंकि मुझे पता था कि मुझे क्लिनिकल मेडिसिन एंजॉय नहीं करता हूँ मैं, और I knew what I didn't want to do, कि ये मुझे नहीं करना है, लेकिन क्या करना है मुझे पता नहीं था।
क्यों?
तो मैंने आईएएस की एग्ज़ाम्स दे दी। उस समय UPSC में medicine was not a subject, वो एक दो साल उसके पहले। सो मैंने हिस्ट्री सब्जेक्ट ले लिया, UPSC मिल गया। लेकिन जब मैं इंटरव्यू के लिए आया, मैं दिल्ली देखा, मैं बोला नहीं, ये वातावरण मुझे पसंद नहीं।
ये जो मुंबई वाले दिल्ली की ऐसे सामने सामने बुराई करते हैं, हमको अच्छा नहीं लगता।
मुंबई का माना अलग ही है देश। <laughs> वहाँ पे सरकार को इतना इम्पोर्टेंस नहीं दिया जाता है, यू नो, इंडिविजुअल एंटरप्रेन्योरशिप को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया जाता है।
जी।
और uh, तो वो I wanted to go be in the Bombay space, और लकीली वहाँ पे फिर मैंने फार्मा और हेल्थ केयर इंडस्ट्री में मैंने काम किया।
जी।
और फ्री टाइम में मैं आख्यानों के ऊपर लिखता था, विच वाज माय हॉबी। मैंने कभी सोचा नहीं था इतना बड़ा होगा। uh, लेकिन uh, फिर जब मैनेजमेंट में आ गया मैं, फार्मा मैनेजमेंट में, वहाँ सेल्स करना पड़ता था, मार्केटिंग करना पड़ता था, so I was naturally very good. और जितने भी प्रॉब्लम्स होते थे मुझे आंसर मुझे हमेशा आख्यान में मिलते थे, और लोगों को मैं ऐसे स्टोरी समझाता था, यू नो, यू नो, पांडवों की कथा से, लक्ष्मी दुर्गा सरस्वती, ऐसे कॉन्सेप्ट्स में बताता था और लोगों को बहुत पसंद आता था। तो एक मेरे फ्रेंड ने कहा कि why don't you write a column for me. वो he was in the Economic Times, और उनके पास सडनली राइटर्स की कमी हो गई थी।
क्या नाम था उन दोस्त का?
Ganguly, so mister God, I forget names now. Mr. Ganguly from Corporate Dossier. And it was a
हम्म, क्या नाम था?
अरुण है शायद और रणधीर खरे।
रणधीर।
Randhir Khare तो was a poet.
हाँ।
तो उन्होंने uh, मेरी आर्टिकल्स उसके बाद हुआ उनका साथ। So he said I should write on, उन्होंने कहा कि that time I to not write well, so he helped me write कि लिखते लिखते कैसे हैं, कि uh, लिखने का ध्वनि कैसे होना चाहिए, what is the sound of the words. तो ही वाज अ पोएट, तो मुझे बहुत एक्सप्लेन कर रहे थे। But Dibyendu Ganguly was the one who sort of really pushed me to write on management, और वो बहुत फेमस हो गया। It was suppose to be only five columns, अभी ऑलमोस्ट क्या पंद्रह साल हो गए मैं कॉलम लिख रहा हूँ, वही column.
वाह।
And that got a lot of traction. फिर किशोर बियानी ने मुझे बुलाया और कहा तुम करते क्या हो, तो ऐसे मैं अर्नस्ट एंड यंग में काम करता हूँ। That I was in the pharma industry, Ernst and Young.
So I was very good in business, I was quite quite good. तो उन्होंने कहा क्या कर रहे हो वहाँ पे, हमारे पास बैठो। तो ऐसे क्या करूँगा सर, पता नहीं, लेकिन तुम आ जाओ बिकॉज तुम जो कर रहे हो that is very unique and you should do this full time.
Chief belief officer, बहुत अनहर्ड सी चीज़ नहीं थी कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर में।
जी। तो किशोर बियानी का तो लाइफ खुद को बनाना पड़ता है, थोड़ी बना के देते हैं लोग।
हाँ,
तो मैंने अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से बनाया है और तो मैंने उसका व्याख्या किया, I talked about it, media में it became very popular, so everywhere interview होने लगा कि चीफ बिलीफ ऑफिसर। ऐसे देखो, एक जब मारवाड़ी पैसा लगाता है एक आदमी में, उसमें कुछ तो गुण होंगे। So that became very popular. उसके बाद I worked for five years with Mukesh Ambani from 2012 to 17, Jio के लॉन्च के समय, and then I became independent.
वहाँ पर भी आप इसी में काम करते थे, बिलीफ पे,
I was a culture consultant, तो मैं उनके साथ ही काम करता, किसी और के साथ नहीं काम करता था। सो, मेरा रूल होता है, हाँ, he is a wonderful person, brilliant.
सीधे मुकेश भाई के साथ। बताइए कुछ हमें Mukesh Ambani के बारे में, हमने तो सिर्फ टीवी पे देखा है वो जियो के लॉन्च वगैरह,
उनके जैसा विजन मैंने किसी के पास नहीं देखा। विजन बहुत 20 साल के आगे सोचते हैं। तो इस विजन मैंने पहली बार देखा कोई जो 10 साल के पहले, 20 साल के बाद क्या होना चाहिए। I never met someone जो ऐसे सोच सकता है। सो इट वाज वेरी, वो विजन देख के ऐसे लगता है कि बहुत ही बड़ी सोच, लोग ऐसे सोचते हैं। पहले ऐसे मैंने कभी नहीं देखा था ज़िंदगी में। I have met a lot of lot of businessman, but ये नहीं देखा था मैं।
इतना futuristic approach,
Always ten years ahead, ten years ahead, ten years ahead, ten years ahead. हमेशा जिसको संस्कृत में कहेंगे गरुड़ दृष्टि, टू सी फ्यूचर, आगे की सोचना। बिकॉज गरुड़ कैसे होता है, वो दूर से देखता है चीज़ें और देखता है कितनी दस साल के बाद दुनिया में क्या होने वाला है, आज की नहीं सोचता। उसे सर्प दृष्टि कहेंगे, आज के बारे में सोचना। और गरुड़ दृष्टि के बारे में तो मैंने देखा ये आदमी को गरुड़ दृष्टि बहुत पसंद है, and he was nice, it was great fun working with him. So visionary.
ये बड़ा दिलचस्प है। Mukesh Ambani के बारे में बात कर रहे हैं और सर्प दृष्टि और गरुड़ दृष्टि।
शास्त्र से बड़ा और कुछ नहीं है, आदमी तो आते जाते रहेंगे।
हम शास्त्रों पर आएँगे, पर हमारी बड़ी दिलचस्पी, हम यूपी बिहार के जो लोग हैं ज़्यादातर, उनकी सुई UPSC पे अटक जाती है। तो फिर क्या हुआ इंटरव्यू में, कुछ आपको नंबर मिले, सिलेक्शन हुआ क्या?
हाँ, आई थिंक आई, बट मैंने देखा भी नहीं number because I was not interested. मैं बोला ये तो नहीं करने वाला मैं, तो बहुत ही फ्रस्ट्रेटेड, फ्रस्ट्रेटिंग टाइम था उस समय। Then I join the pharma industry.
Interview दिया, सिलेक्शन हो गया।
हाँ हाँ, हो गया उसका।
अच्छा,
इनफैक्ट जब मैं UPSC के लिए एक टेक्स्ट बुक लिख रहा था फॉर हिस्ट्री कल्चर रिसेंटली, तो मैंने कहीं से ढूंढा उसका स्कैंड कॉपी और क्या रैंक मिला था मुझे, तो फर्स्ट अटेम्प्ट में आई पास।
अरे वाह, वेरी गुड। तो वो जो ऐसे यूट्यूब पे वीडियो डले रहते हैं कि UPSC के इंटरव्यू में ये सवाल पूछा जाता है, वो सवाल वो सही में पूछे जाते हैं या?
तो मुझे क्वेश्चन पूछा गया था, what is the difference between heritage and tradition.
Okay.
And I couldn't answer.
वाह,
But I think मैंने उन्होंने Mahabharat के ऊपर मुझे पूछा, you like Mahabharat, tell us about Mahabharat, ऐसे पूछा कुछ तो, तो मैंने बोल दिया। So but I think they liked it. I don't think I got a very high rank, मैंने अब याद नहीं है मुझे, but it was not a very high rank, but I got through.
बढ़िया। Mahabharat से ही शुरू करते हैं, हैं? जय काव्य, उस पर आपकी किताब भी है। उत्तर भारत में घरों में Ramayana और रामचरितमानस और कुछ पुराण रखे जाते हैं। एक Garuda Puran को छोड़ के बाकी किसी पुराण को रखने की प्रचलित मनाही नहीं है। चाहे आप ब्रह्म वैवर्त रखें, चाहे आप नारद रखें, चाहे आप अग्नि रखें, कोई भी रखें। और शिव पुराण का तो खूब पाठ होता ही है और भागवत का भी, सबका। Mahabharat रखने की बड़ी मनाही है, इसकी वजह क्या है इस मान्यता की?
क्योंकि अगर Mahabharat पढ़े तो वहाँ पे ये सीखने को मिलेगा कि एक समय था जब स्त्रियों को पूरी आज़ादी दी गई थी और पुरुषों ने उस आज़ादी को धीरे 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 करके से निकाल दिया। तो हम अपनी बेटियों को ये बताना नहीं चाहते, इसलिए हम Mahabharat घर पे नहीं रखते।
किसी प्रसंग से अगर आप ये Mahabharat की
देखिए, जब Mahabharat में देखें तो गंगा की कहानी है, पहले गंगा और शांतनु की कहानी। तो गंगा कहती है कि मुझे शादी के बाद पूरी आज़ादी चाहिए, शांतनु दे देते हैं। उसके बाद दूसरी पत्नी आती है सत्यवती। सत्यवती कहती है कि मेरा बेटा राजा बनेगा, शांतनु दे देता है। उसके बाद आता है एक दो, सत्यवती के बाद दो बहू आते हैं घर में, अंबिका अंबालिका। लेकिन उन्हें छूट नहीं दी जाती। उन्हें कहते हैं कि तुम्हारा पति मर गया, वो विधवा बन जाती है, तो वो कहते हैं कि नियोग से तुम बच्चा पैदा करोगी, यानी कि फ्रीडम चला गया। जो गंगा के पास फ्रीडम था, जो सत्यवती के पास फ्रीडम था, वो अंबा, अंबिका और अंबालिका के पास नहीं है
चित्रांगद और विचित्रवीर की पत्नियाँ,
की पत्नी। उसके बाद आते हैं गांधारी, जो कहती है कि मैं अपनी पति, पति अंधा है तो मैं भी अंध, पट्टी बांध दूंगी। कुंती की शादी होती है, वो भी नियोग से बच्चा पैदा करती है। माद्री भी नियोग से बच्चा पैदा करती है, यानी स्वतंत्रता चला गया है। उसके बाद द्रौपदी आती है और पांच भाई उसे शेयर करते हैं। उसे कोई नहीं पूछता तुम्हें किससे शादी करना है। ब्रदर्स डिसाइड कर लेते कि हम उनको शेयर करेंगे। द्रौपदी से किसी ने नहीं पूछा कि तुम्हें ये मान्यता है, स्वेच्छा है। तो गंगा से लेके द्रौपदी तक जब हम कहानी देखते हैं तो धीरे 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 आज़ादी निकाली जा रही है। कुंती का एक वेरी फेमस डायलॉग है पांडु को, एक समय था जब विवाह नहीं होता था, पुरुष स्त्री के पास जाते थे, स्त्री पुरुष के पास जाते थे, बच्चा होते थे।
फिर के बीच में संवाद है और वो कहती है कि एक श्वेतकेतु नामक एक ऋषि थे जिन्होंने देखा कि जब वो घर आते हैं, उद्दल की ऋषि ऋषि के पुत्र हैं वो, और कहते हैं कि जब मैंने देखा कि मेरी माँ किसी परपुरुष के साथ है, मुझे बुरा लगा।
ये कुंती और पांडु के बीच का संवाद। जी। हम्म।
मैं मेरे पिता से पूछा कि ये कैसे हो सकता है, और पिता कहते,
ये श्वेत केतु ने उद्दालक ऋषि से पूछा,
और उद्दालक ऋषि कहते हैं कि स्त्री स्वतंत्र है। तो श्वेतकेतु कहता है तो मुझे पता कैसे चलेगा कि मैं किसका पुत्र हूं? तो उद्दालक कहते हैं तुम मेरा पुत्र है। पिता प्रेम से जन्म होता है, बीज से नहीं। बीज से fatherhood is not born of the seed, बीज से नहीं, प्रेम से होता है। हृदय में उसका शुरुआत होती है फादरहुड का, बीज से नहीं। तो ये बहुत ही मॉडर्न स्टेटमेंट है, लेकिन श्वेतकेतु को ये पसंद नहीं आता है और वो कहता है कि आज से मैं ये रूल बनाता हूं कि कोई भी स्त्री पर पुरुष के पास नहीं जा सकती है, जो वो पुरुष कहे अपने पति के पास जाएगी या उन पुरुषों के पास जाएगी जहां पे पति परमिशन देता है। अभी ये बातें हम घर में नहीं बता सकते, लग लोगों को डर लगता है कहानियों से। शास्त्र बहुत ही भयानक है। शास्त्र की जो कहानियां हैं, घर में विस्फोट हो जाएगा।
क्योंकि प्रश्नाकुलता पैदा हो जाएगी।
हाँ, हम बोलते हैं कि सती सावित्री मत बनो, सती सावित्री बनो, लेकिन सावित्री की कहानी क्या है? सती सावित्री की कहानी है एक राजकुमारी जो कहती है कि मुझे जंगल में एक पुरुष है जो वुडकटर है, और वुडकटर है, मैं उससे शादी करना चाहती हूँ राजकुमारी होके। और पिता कहते हैं लेकिन you know woodcutter है, राजा भी नहीं है। कहता मेरी इच्छा। तो पिता कहते हैं तुम्हारी इच्छा तो शादी कर लो, नो प्रॉब्लम। फिर ज्योतिष कहता है कि एक साल बाद वो मरेगा। कहता है लेकिन वो मेरा प्रॉब्लम है। सावित्री कहती है फिर भी मुझे विवाह करना है, I will deal with it.
I deal with it.
अभी ये देखिए, इसे एजेंसी कहते हैं ना आजकल।
हम्म।
तो सावित्री में एजेंसी था, तो ये मुझे, तो the ability to take decisions, the ability to choose your own husband, Yamraj को टक्कर देना।
चयन की शक्ति,
तो सावित्री यमराज को टक्कर देती है ना, और यमराज से अपने पति के जीवन को छीन के वापस लेके आती है। She takes control of her life. ऐसी कहानियां हम बेटियों को बताना नहीं चाहते।
या आधे रूप में बताते हैं कि पति पारायण रहो, इतना पार्ट बताते हैं, एक बार पति को खुद चुन सकती हो वो वाला पार्ट नहीं बताते हैं।
हाँ, तो पता नहीं कैसे, लेकिन ये कहानी किताब नहीं रखना घर में, घर में सरस्वती को आमंत्रण नहीं देना, ये बहुत ही बुरी बात है। सरस्वती हर प्रकार में आएगी, हर कहानी में आएगी, हर आख्यान में आएगी, केवल टेक्स्ट बुक्स में नहीं आएगी। तो Ramayana में भी है, Mahabharat में भी है, वेदों में भी है, हर चीज़ को घर में रखना चाहिए। ये कि इसे नहीं रखेंगे इसका मतलब है कुछ तो षड्यंत्र रचा जा रहा है।
ज्ञान से दूरी क्यों?
ज्ञान से दूरी क्यों? क्योंकि ज्ञान सबसे बड़ी चीज है और हमारे शास्त्रों में सरस्वती को हम सबसे बड़ा दर्जा देते हैं। सरस्वती से ही मोक्ष प्राप्त होती है, वहीं से सुख आता है, आनंद आता है, सब कुछ आता है सरस्वती से। मनुष्य मनुष्य है
और यहाँ आपका तात्पर्य सरस्वती के सिर्फ देवी स्वरूप से नहीं है, ज्ञान की जो अभिलाषा है।
ज्ञान। हाँ, देवी स्वरूप के माध्यम से ये बातें बताई जाती है लोगों को समझ। जैसे जब हम लक्ष्मी कहते हैं, जो भूख को मिटाती है, हर प्रकार की भूख को मिटाने वाली उसे लक्ष्मी कहते हैं।
जी।
हर प्रकार के भय को मिटाने वाले को हम दुर्गा कहते हैं। हर प्रकार के अविद्या को मिटाने वाली को हम सरस्वती कहते हैं। तो देवी देवताओं के माध्यम से हमें जिंदगी के बारे में बताया जाता है। और तो जब ये सब जो देवी देवता हैं वो माध्यम है, वो पात्र है। जैसे नाटक में एक पात्र होता है, इसके अंदर विद्या बैठी हुई है। अगर हम ध्यान से दर्शन करें तो ज्ञान मिल जाएगा, आसानी से मिल जाएगा।
एक बात बताइए, आपने इतने ये आख्यान पढ़े और उनकी नए संदर्भों के साथ व्याख्या की। घरों में जो मूर्ति पूजा करते हैं, मूर्तियां रखी होती हैं, जो इस्लाम को मानते हैं, मस्जिद जाते हैं, गिरजाघर जाते हैं, लेकिन जो किताबें हैं जिनका हवाला बार-बार दिया जाता है, उनके अध्ययन की परंपरा नहीं है। अक्सर उन किताबों को लाल, हरे और सब कपड़ों में लपेट कर पूजा की वस्तु बना दिया गया है, है ना? और उनके अन्वय, उनके अर्थ लोक भाषा में वो कितने उपलब्ध रहे, क्या जुड़ा क्या घटा, क्योंकि भाषा की विविधता भी दिखती है। आप जब इतना विचरे हैं, लोगों से मिले, तो उसकी क्या वजह नजर आती है? क्यों हमारे घरों में इन पर वैसे चर्चा नहीं होती जैसे मान लीजिए आर एस शर्मा रखी हुई है कंपटीशन निकालने के लिए, या पी दास गुप्ता रखी हुई है, रेसलिंग हॉल, ऐसे रखी होती है ना किताबें। तो वैसे ये भी लिखी होगी भाई एक कहे जिनकी दिलचस्पी है कि अरे साहब आप ये कह रहे हो लेकिन शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में तो ये लिखा था, तो कोई कहे कि साहब ईशावाद उपनिषद में तो ये बात है, पर ब्रह्म सूत्र में तो ये थी, पर शंकर का दर्शन तो ये था। ये हमारी बातचीत में क्यों नहीं आ पाया? कहाँ लाइन टूटी?
देखिए, आजकल जब हम पढ़ाई की बात करते हैं वो केवल जॉब के लिए पढ़ाई करते हैं, जिसे वोकेशनल ट्रेनिंग कहते हैं। ये एजुकेशन नहीं है, ये वोकेशनल ट्रेनिंग है। मैं उतना ही पढ़ना चाहता हूं जिससे मुझे एक जॉब मिले। मैं उसके लिए, मैं अपने मन के विस्तार के लिए पढ़ता नहीं। तो जितने भी लोग मैं देखता हूं, स्कूल में जाता हूं, कॉलेज में जाता हूं, मुझे पता है कि ये उतना ही पढ़ना चाहता है जिससे उसे एक जॉब मिले।
ठीक है, तो पूरी जिंदगी नौकरी करता रहेगा, which is also fine, it's a good choice. लेकिन ये ब्राह्मण शब्द जो है ना, इसका मीनिंग क्या है? ब्रह का मतलब है बड़ा होना, बृहद, जो एक्सपैंड करता है, विस्तार। और मन, मन को विस्तार करना उसे ब्राह्मण कहते हैं। और मन, मनुष्य के पास ऐसा मन है, पशु के पास नहीं है। पशु जिस जो मन दिया गया है जन्म के समय मरते दम तक वही मन होता है उसके पास। लेकिन हम अपने आप को बदल सकते हैं ज्ञान से, क्योंकि जब मन का विस्तार होता है तो पढ़ाई से और पढ़ाई से, एक्सपीरियंस से, दर्शन से, केवल दर्शन से, केवल किताबी ज्ञान नहीं है ये। इसलिए हमारे यहाँ शास्त्र केवल लिखित परंपरा में नहीं है मौखिक परंपरा है, स्टोरी टेलिंग है, आर्ट है, विजुअल।
जी।
जैसे केवल सरस्वती के रूप से कितना ज्ञान मिल जाता है, मुहावरों से कितना ज्ञान मिलता है।
कैसे रूप से जरा बताएं।
तो देखिए, सरस्वती का चिन्ह क्या है? हंस। क्या कहते हैं हंस के बारे में? हंस वो कहेंगे कि उसे दूध और पानी सेपरेट करना आता है।
जी, एक मशहूर कवि सत्य है ये।
है? इसका मतलब क्या है? अभी आप रिपोर्टिंग की दुनिया में हैं, फैक्ट और ओपिनियन को आप सेपरेट कर सकते हो, नहीं कर सकते हो तो फिर आ जाता है ऑल्ट फैक्ट, सच झूठ। ये जो डिवीजन है, दूध का दूध पानी का पानी, ये सरस्वती का हंस करता है,
नीर क्षीर विवेक,
जिसमें वो क्षमता नहीं है वो सरस्वती को नहीं पाएगा। तो देखिए, केवल हंस के रूप में वो एनालिटिकल स्किल के बारे में बात कर रहे हैं, सिंबल ऑफ एनालिसिस। या गणपति को देखिए, गणपति मुंबई के सब वेरी इंपॉर्टेंट देवता है। उनके बगल में एक चूहा है। चूहा को कौन खाता है?
सांप,
सांप। उनके जो बड़ा तोंद है तो उसके वहां एक सांप होता है,
करधनी की तरह, कमरबंद की तरह।
तो अभी सांप चूहे को देख रहा है, चूहा सांप को देख रहा है, लेकिन सांप चूहे को खा नहीं रहा है। चूहा किसको देख रहा है? गणपति के हाथ में एक बड़ा मोदक है। तो टिपिकली क्या होना चाहिए? चूहा मोदक खाना चाहिए और नाग चूहा के पीछे दौड़ना चाहिए, लेकिन नहीं हो रहा है। क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि जब आप गणेश जी के पास जाते हो, कैलाश पर्वत में जाते हो, वहां भूख नहीं लगती।
सब संतोष है। जब संतोष होता है तो आप आपके अन्न के पीछे भागते नहीं हैं। जैसे नेता वोट्स के पीछे भागता है, पैसे के लिए अमीर आदमी भी अभी भी मंदिर जाता है कि मुझे और पैसे दो, और भगवान देखते हैं कि अरे बाप रे, इतना पैसा देने के बाद भी संतोष नहीं है, लेकिन कर रहा है गणपति की पूजा, और गणपति बोल रहा है मेरा दर्शन नहीं कर रहा है तू। देखो ये संतोष के चिन्ह मैं बता नहीं रहा हूं, दर्शन करो और अपनी बुद्धि के माध्यम से ट्राई टू डिसाइफर। ये एक पहेली है। पहे, हर जितने भी हमारे पास आख्यान होते हैं, जितने भी प्रतिमाएं होती हैं, वो एक प्रकार के पहेली है।
Riddles,
They are riddles to be solved. इसलिए बोलते हैं दर्शन करो दर्शन, लेकिन हम मंदिर में जाके आंख बंद कर देते हैं। हमें नहीं देखना है दुनिया, हम अपने ही दुनिया में मग्न हैं और भगवान कह रहे हैं दर्शन करो, दर्शन करो, दर्शन करो, बिकॉज दर्शन जब करोगे तो पहेली सुल जाएगी, you will understand. मैंने एमबीए नहीं किया है, लेकिन मैं एमबीए लेक्चर्स देता हूं। Mukesh Ambani
जी, आपके वो मैनेजमेंट सूत्र और लीडरशिप सूत्र, सब किताब है।
कुछ तो ज्ञान देता रहूंगा किसी को।
हाँ, हाँ।
जब मुझे बिजनेसमैन मुझे बुला रहे हैं उनके पास, वो बोल रहे हैं कि ये कुछ तो बता रहा है जो हमें एमबीए कॉलेजेस में नहीं मिल रहा है, लेकिन ये जब भी लेक्चर देता है कुछ तो सीखने को मिलता है, इसे बुलाओ।
जी। हम्म।
किताबी ज्ञान नहीं है ये। And we talk top line, bottom line, balance sheet दिखाओ, कैश फ्लो दिखाओ, और सब ज्ञान मुझे कहाँ से मिला है? पुराणों से मिला है, क्योंकि मुझे पहेली समझ में आ गई और मैं वो बताता हूँ। लेकिन मुझे ये भी पता है कि लोगों को ये देखिए, खा जैसे खाना हम परोस सकते हैं, लेकिन खाना आपको है और पाचन शक्ति आपकी है, वैसे ही विद्या होती है। आप उसे परोस सकते हो अलग अलग रूप में, ड्राइंग करके, लेक्चर दे के, लेकिन सामने वाले को भूख नहीं है तो वो नहीं खाएगा। भूख है तो वही खाएगा जो उसे पसंद है, और पाचन शक्ति है ही नहीं तो क्या करेगा? तो ब्राह्मण, उसका मन का विस्तार नहीं होगा और वो बोलेगा कि जिंदगी में मैंने कुछ अचीव नहीं किया, मैं इतना दुखी हूं। और फिर मैं दुख, उनके घर जाता हूं, ना एक किताब है, बस वो Twitter है और वो Instagram, ऐसे पैसे फेंकते हैं ना हम लोग, वैसे ही Instagram में आजकल कर रहे हैं, बच्चे कर रहे हैं, जो हमारे एक ज़माने में बोलते थे ऐसे नहीं करना चाहिए कभी।
नहीं नहीं, बूढ़े भी कर रहे हैं।
<laughs> बार में पैसे फेंकते थे लोग ऐसे और बोलते थे अच्छा नहीं है ये करना।
जी जी।
और यही जो क्रिया है अभी बच्चे कर रहे हैं, लक्ष्मी तो भाग जाएगी। <laughs>
रील बनाने वाले ऑफेंड ना हो, ये उनके बारे में नहीं था, उनका रोजगार है।
आप ये सब बातें बता रहे थे। ये हमारे एक साथी हैं रजत, हैं क्या? हाँ इधर आओ बेटा, आ गया हम लोगों ने, और रूहानी कहाँ है? तो धर्मशाला के, आ जाओ आ जाओ, धर्मशाला के एयरपोर्ट पर हम अपनी फ्लाइट का इंतज़ार कर रहे थे जो दिल्ली आनी थी। इधर आइए। हमने एक पेंटिंग देखी थी। क्या पेंटिंग थी? हम लोगों ने डिस्कशन भी किया था फिर।
हम्म, जिसमें शिव जी थे और मतलब सब एक बुनने में लगे हुए थे।
शिव बैठे हैं, पार्वती बैठी हैं, गणेश और कार्तिकेय बैठे हैं। गणेश रजाई सिल रहे हैं बैठे, शिव आराम से बैठे हैं, पार्वती नरमुंडों की माला सिल रही जिसका एक सिरा कार्तिकेय की तरफ है।
ये फोटो।
ये देखिए, ये तस्वीर है वो।
हम्म।
तो ये हमें बड़ा दिलचस्प लगा और हम लोग ये बात करने लगे, ये पहाड़ी शैली की पेंटिंग है, कांगड़ा शैली की होगी मोस्ट प्रॉब्ली, कि हमारे यहाँ कितनी उदात्त परंपरा है कि मैं शिव को या गणपति को रजाई सिलते हुए दिखा सकता हूँ, गृहस्थ आश्रम में दिखा सकता हूँ।
हाँ, ये पहाड़ी पेंटिंग।
शिव के मन करे तो कुंडल बनाऊं, मन करे तो बिच्छू लटका दूं। पर अब वो उदात्तता नहीं दिखती है। मतलब वो फिक्स कर, नहीं साहब आप इनको ऐसे नहीं दिखा सकते, इनके बारे में ऐसे कह दिया। और आपकी भी जो सबसे बड़ी आलोचना करते हैं आपके आलोचक, वो यही करते हैं कि devdutt pattanaik कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा जोड़ते हैं, राम कथा के सब प्रसंग हैं, उसमें से अलग अलग प्रसंगों को जावा Ramayana, कंबन Ramayana, कृतिवास Ramayana, वाल्मीकि Ramayana, तुलसी Ramayana, और एक मन चाही व्याख्या कर देते हैं और फिर आपके माथे पर एक लेबल चिपकाने की कोशिश करते हैं कि ये वामपंथी है, और वेंडी का जिक्र करते हुए कि ये उनका चेला है, एक एजेंडा आगे बढ़ा रहा है। How do you deal with it?
अभी ज्ञानी अज्ञानी के साथ कैसे डील करेगा बताइए, कैसे डील करना चाहिए? आपके सामने एक बच्चा है जो आपकी आलोचना कर रहा है, जिसने कभी पढ़ी नहीं किताब, रूप में बड़ा दिखता है लेकिन है बच्चा, जिंदगी में कुछ अचीव नहीं किया है, केवल आलोचना कर सकता है, उससे उसकी अहंकार की आहुति लगती है। मुझे सब्र करना पड़ेगा, हम बड़े हैं, हमें मैनेज करना पड़ेगा। ये बच्चे हैं, पढ़ते नहीं हैं, ना शास्त्र पढ़ते हैं, ना वेद पढ़ते हैं, ना पुराण पढ़ते हैं, ना भूगोल का ज्ञान है, ना इतिहास का ज्ञान है, ना दर्शन शास्त्र का ज्ञान है, केवल अहंकार के माध्यम से चल रहे हैं। जिसके पास विद्या होती है वो कभी किसी का आलोचना नहीं करता, वो संवाद करता है, विवाद नहीं करता। संवाद से ब्राह्मण आता है, विवाद से केवल अहंकार को आहुति मिलती है। तो मैं विवाद नहीं करता। अभी उसकी जिंदगी, उसका कर्म, मेरे साथ बैठेगा तो मोक्ष प्राप्त करेगा या धन प्राप्त करेगा,
और क्या है, और क्या है मोक्ष?
ऋण से मुक्ति।
जिंदगी में हम ऋण के साथ आते हैं, ऋण से मुक्ति ले लो, मोक्ष मिल जाएगा, छुटकारा मिल जाएगा, बोझ कम हो जाएगा। ये टेंशन नहीं होगा कि हम हमारे देश को बचा रहे हैं।
और वो ऋण क्या है?
ये सब माया है। शंकराचार्य क्या बोलते थे? जगत मिथ्या ब्रह्म सत्यम। हम सब मिथ्या में बैठे हुए हैं, तो टेंशन क्यों ले रहे हो इतना? शांति से जियो, लोगों को खाना दो, उदारता दिखाओ, इतना गुस्सा कहाँ से आया?
तर्क गढ़ा जाता है कि हमारी उदारता और सहिष्णुता का फायदा उठाकर हमारा क्रमिक दमन किया गया, इसलिए वीरता दिखाने का वक्त है।
जब हम चित्र देखते हैं मंदिरों में देवताओं को युद्ध करते समय, उनके चेहरे में कभी आक्रोश नहीं होता, वो शांत होते हैं। आजकल के डीसी वीसी मार्वल कॉमिक से इंस्पायर होके जो आजकल के राम और कृष्ण बने हुए, मसल बनाते हुए गुस्से में, पुष्पा पिक्चर टाइप्स, भगवान में गुस्सा कभी नहीं होता। ये सब बच्चे हैं। राम जब रावण को देख रहा है तो हंस रहे हैं कि अरे बेचारा बेचारा बच्चा है ये, क्योंकि उसके पास दस हाथ है, प्राइवेट जेट है, अपने आप को बड़ा समझ रहा है। सीता वहां देख के बोल रही है कि मैं तो एक मिनट में इसको टपक दूं, मैं तो हूं काली, लेकिन सीखेगा कैसा बच्चा? तो करने दो, अपना मर्दांगी दिखाने दो। तो अगर आप अद्भुत Ramayana पढ़ते हो तो सीता तो काली का रूप है, वो तो एक मिनट में पटक देगी रावण को, कुछ नहीं करती है, बोलती हाँ हाँ मैं बेचारी हूँ, मुझे जाने दो मेरे बच्चे के, मेरे पति के पास जाने दो। राम वहां देख रहे हैं कि बेचारा देखो वेद का ज्ञानी है, लेकिन विमेंस चॉइस समझ नहीं सकता है कि एक a woman has a right to choose, उसे जबरदस्ती घर में नहीं बांधते हैं, इतना नहीं समझ सकता है, क्षमा नहीं कर सकता है, क्षमा नहीं कर सकता है। इतना वेद का ज्ञानी होके वो कैलाश पहाड़ उठाता है और फिर उसके सामने एक वानर आता है जो पहाड़ को उड़ा उड़ा के लेके आता है हिमालय पर्वत से। सोचिए रावण को क्या होती होगी कि मैं कैलाश पर्वत नहीं उठा पाया और ये वानर कहां से एक पहाड़ उठा के, गंधमदन पहाड़ उठा के ला रहा है मेरे सामने। कभी हनुमान जी नहीं बोलते कि मुझे संस्कृत पता है, मैं वेद का ज्ञानी हूं, कभी नहीं। लेकिन वो है सूर्यपुत्र, वो भी बोल रहे देखो ये बच्चे को हमको मैनेज करना है। रावण बच्चा है, गाली गलोच करता है, भाई को मारता है, कहता है कि मैं ठीक सभी झूठ, मेरी बात सुनोगे तो तुम अच्छे हो, मेरी बात नहीं सुनोगे तुम बुरे हो। इतनी पत्नियां होके भी कि परस्त्री को भी उठा के घर लेके आता है।
क्या करेगा राम? उनका जन्म ही हुआ है इनका उद्धार करने के लिए। Sita का जन्म हुआ है इनका उद्धार करने के लिए। हनुमान का जन्म हुआ है उनका उद्धार करने के लिए। तो हम कहानी समझते नहीं है। ये बहुत ही प्रेम से भरा हुआ कहानी, आक्रोश वाली कहानी नहीं है। ये रिवेंज स्टोरी बॉलीवुड, हॉलीवुड की कहानी है। शास्त्रों में नहीं लिखा है ये। शास्त्रों में केवल प्रेम दिखाया गया है। बहुत ही शक्ति होती, जब आप बहुत शक्तिशाली होते हो तो आप शक्तिहीन को पटकते नहीं हो, उनके सामने माथा टेकते हो, क्योंकि आपके पास अहंकार नहीं है, उनके पास अहंकार है। जब ज्ञान आता है तो अहंकार का विभाजन होता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है। So that is the purpose of shastra. शास्त्र का वही पर्पस और कोई नहीं है। जब तक अहंकार रहेगा मोक्ष प्राप्ति नहीं होगी।
तो भाई साहब, इसका फिर एक, एक सिरा ये भी जाता है कि सिर्फ अध्ययन कर लेने से आ, ज्ञान आ जाए और वो ज्ञान एक्शन में आ जाए ज़रूरी नहीं, क्योंकि रावण का जब जिक्र कर रहे हैं तो वो तो सर्व
Educated person is not a wise person.
हाँ।
Certificate पाने से आप थोड़ी ना शास्त्री बन जाते हो। वो है वाल्मीकि जी, वो बता रहे हैं कि देखो पढ़ा लिखा होके भी राम को समझ नहीं पाया, हनुमान को समझ नहीं पाया, Sita को समझ नहीं पाया, इतना पढ़ा लिखा होके भी। ये बातें उसको वो देख रहे हैं। रावण का चरित्र, रावण छाया is a very famous story कि वो देख इतना पढ़ा लिखा होके भी, इसे एजुकेशन डजेंट मीन, केवट को समझ में आ जाता है कि रावण को, राम कौन है, वानरों को समझ में आ जाता है, इतना पढ़ा लिखा हुआ। देखिए वाल्मीकि जी एक ब्राह्मण के बारे में बोल रहे हैं, रिपीटेडली क्यों बताया जा रहा है कि रावण ब्राह्मण है, रावण ब्राह्मण है? एक प्रकार का आलोचना है, it's a criticism कि देखो पढ़े लिखे लोग बुद्धिमान नहीं होते, ज्ञान नहीं होती है उनके पास। Mahabharat में देखिए द्रोणाचार्य आचार्य हैं, लेकिन एकलव्य का अंगूठा काटते हैं, लास्ट में उनका सर काटा जाता है, ब्रह्म हत्या होता है। Ramayana में ब्रह्म हत्या होता है, Mahabharat में भी ब्रह्म हत्या होता है। क्यों? शिवजी दक्ष प्रजापति का सर काटते हैं, वो भी ब्राह्मण है, ब्रह्म हत्या हो रही है। क्यों? दक्ष प्रजापति का सर काटा जाता है, ब्रह्मा का सर काटा जाता है, रावण का सर काटा जाता है। यानी कि ज्ञान का घमंड मत करना। ज्ञान से अगर नम्रता नहीं आई, प्रेम नहीं आया, उदारता नहीं आई, तो फिर क्या, what is the use of this knowledge?
सो ये है वेद का ज्ञान, एटलीस्ट ये मेरे हिसाब से ये ज्ञान।
फिर भाई साहब, अब आपकी ये क्लिप देख के लोग कहेंगे कि devdutt pattanaik ज्ञान और ज्ञान से करुणा और उदात्तता की बात कर रहे हैं, लेकिन आपके कुछ Twitter पे स्क्रीनशॉट वायरल हुए जिसमें आप क्रोध में नजर आए।
उसे लीला कहते हैं। लोगों को चढ़ाना हमें भी आता है, हम भी चढ़ाते हैं, तो आप भड़क जाते हो, मजा आता है। चढ़ाना तो वो तो काम है टीचर का। टीचर चढ़ाते हैं आपको ताकि, ताकि कुछ तो उत्तेजित हो कि ज्ञान प्राप्त करो। Ramayana तो पढ़ो, कम से कम Ramayana पढ़ो, Mahabharat पढ़ो, शिवजी का दर्शन करो। आपने जो फोटो दिखाया मुझे, अब देखिए उसका दर्शन कीजिए।
जी, हम्म,
शिवजी एक दिगंबर है, दिगंबर है यानी कि उनके पास कुछ नहीं है। उन, उन्होंने काम का दहन किया, ही डिस्ट्रॉयज कामंत का है, वो काम को डिस्ट्रॉय करते हैं। फिर परिवार कहां से आया? अगर आपके अंदर इच्छा नहीं है तो फिर शादीशुदा कैसे बने? चिंतन करो। बुद्ध की कहानी क्या है? एक राजकुमार जो सब कुछ छोड़ के जंगल जाता है सन्यासी बनने के लिए। शिवजी की कहानी क्या है? एक दिगंबर जो शादी करता है, बिल्कुल विपरीत। सती के साथ शादी, पार्वती के साथ शादी, दो बच्चों का परवरिश करना, गणपति, कार्तिकेय, ये क्या बताना चाहते हैं शास्त्र? क्यों बोल रहे हैं कि दिगंबर की शादी हो रही है? जो काशी में बैठ के जहां पे स्मशान भूमि में राख के साथ खेलते हैं, वो शादी क्यों कर रहे हैं? अभी इसका जब तक हम समझेंगे नहीं, उसके ऊपर विचार नहीं करेंगे, ज्ञान कैसे प्राप्ति होगी? इसलिए मैंने कहा पहेली के रूप में बताया गया है। हर कहानी से पंचम वेद कहते हैं। पंचम वेद यानी कि कहानी के माध्यम से वेद का ज्ञान आप तक प्रस्तुत करेंगे।
ये जरा शिव वाला तो बता दें। और मैं इसमें एक जोड़ दूं, बनारस तीन लोक से न्यारी काशी जो बार बार कहा गया है, तो सबकी बनारस जाने की अपनी अपनी वजहें होती हैं। किसी की प्रधानमंत्री पद की दावेदारी है इसलिए काशी जाता है, कोई चटोरा है इसलिए जीभ के स्वाद के लिए जाता है, करेजवा खाने के लिए जाता है और नाना प्रकार की लौंग लता समेत मिठाइयाँ। कोई इसलिए जाता है कि गंगा के बगल में बैठ सके, कोई अपने पुरखों से संवाद करने जाता है कि इसी ज़मीन पर शंकर आए, इसी ज़मीन पर मंडन मिश्र हुए, इसी ज़मीन पर भारतेंदु हरिश्चंद्र हुए। एक बहुत लंबी परंपरा है कबीर की, तुलसी की, सबकी अपनी वजह है।
तो जब हमारा बनारस जाने का सिलसिला शुरू हुआ तो हमें पता चला कि वहाँ पर जो ज्योतिर्लिंग है, काशी विश्वनाथ, बाबा विश्वनाथ, उनकी भस्म आरती होती है। सुबह सवेरे के वक्त आप जाइए, पौ फटने से पहले शिवलिंग का रात का श्रृंगार हटाया जाता है, सुबह का स्नान, आभूषण पहनाए जाते हैं, फिर हटाए जाते हैं, फिर श्रृंगार, फिर हटाया जाता है। और ये सब इतनी लय में और इतनी तेज़ी से हो रहा होता है कि मंत्रों का पाठ हो रहा है, डमरू बजाया जा रहा है, तो नाद है, सुबह की शीतलता है, शुरुआत है। और उसको देख के बार-बार ये प्रश्न आता है मन में कि यहाँ सब गृहस्थ बैठे हुए हैं और शिवलिंग पर भस्म मली जा रही है। तो जो बात आप कह रहे थे और कोई है जो मृत्युंजय मंत्र का पाठ कर रहा है, तो ये कैसे कनेक्ट होता है? एक आम गृहस्थ व्यक्ति या आम उत्सुकता वाला विद्यार्थी जिसने अपने अहंकार को विसर्जित कर दिया और जो अपने हिस्से के संशय के साथ ये सवाल पूछ रहा है, वो इसको कैसे डिसाइफर करे इस रिडल को?
देखिए, अगर मैंने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का आंसर दे दिया तो आप मैथ्स समझ नहीं पाओगे, केवल जॉब मिलेगा आपको, सब्जेक्ट अंडरस्टैंड नहीं करोगे। तो ज्ञान, वो मेरी कितनी किताब है उसमें मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, उससे कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वो ज्ञान केवल बुद्धि तक सीमित रहता है, वो अंदर नहीं जाता है। जब तक आप स्वयं उस पजल को सॉल्व नहीं करोगे, you will not get the subject. You have to get the subject. बोलना कितना आसान है, दो मिनट का बात है, मैं एक, एक आंसर दे दूंगा, फुल मार्क्स मिल जाएगा। वही पॉइंट नहीं है। पॉइंट है पहेली के रूप में क्यों बता रहे हैं, क्योंकि बात समझना आसान है दिमाग को, दिल को समझना बहुत मुश्किल है। हमको सबको पता है कि it's very nice to say that you know Ram ऐसे थे वैसे थे और अहंकार से हमारा देश में ये होता था, हमारे देश में ये होता था। यह अहंकार का चिन्ह है। बात है ये सुनकर आप में क्या बदलाव आया है।
जी।
रावण में भी बदलाव नहीं आया, हम तो रावण से बहुत दूर हैं। क्या बदलाव आता है आप में? Do you change? Is there a transformation within you? Otherwise it's time pass. वो तो रोज मंदिर जाने से थोड़ी ना कोई भक्त बनता है। मंदिर जाने से भक्त नहीं बनते हैं, स्कूल जाने से कोई विद्वान नहीं बनता है। आप कोई भी एक्सपर्ट से पूछ लीजिए, नोबेल लॉरिएट से बात कीजिए, वो बोलेंगे कि नहीं, you have to study every subject, you have to study a lot. Nobel prize कैसे मिलता है आपको? कोई आपको बताता नहीं आंसर, आप आंसर खुद ढूंढते हो अपनी जिंदगी की पहेली को सुलझाने के लिए। Nobody is going to solve it for you. ये रास्ता अकेला है। आपके पास फैमिली होगा, लवर होगा, प्रेमी होगी, प्रेमिका होगी, पति होगा, पत्नी होगी, बच्चे होंगे, दायित्व होगा, लेकिन जिंदगी को आपको अपने आप जीना पड़ेगा। And you have to solve. और ये जो कहानियां बनाई गई है, it is like self help books, आपको हेल्प कर रही हैं how to become better, how to live happily. ऐसे रामराज्य का निर्माण कैसे करते हैं। रामराज्य का मतलब है जहां पे लक्ष्मी आती है, जब तक लक्ष्मी नहीं आएगी तब तक वो राम राज्य नहीं कहलाएगा। वैकुंठ का मतलब है क्षीरसागर। You have to do, तो जिंदगी में are you earning, if you want, if you are ambitious, महत्वाकांक्षी हो, तो क्या लक्ष्मी आपकी तरफ आ रही है या आप लक्ष्मी के पीछे भाग रहे हो? अगर तुम लक्ष्मी के पीछे भाग रहे हो तो वैकुंठ नहीं है। वैकुंठ में लक्ष्मी स्वयं तुम्हारे पास आएगी। इन अदर वर्ड्स, आपने एक ऐसा प्रोडक्ट का निर्माण किया है, जैसे you know Apple phone कितना कीमती है, फिर भी हम दौड़ते हैं इसे खरीदने के लिए। किसी ने सरस्वती का ज्ञान लगाकर ये चीज बनाया है। ये था नहीं पचास साल पहले, तीस साल पहले। किसी ने साइंस और टेक्नोलॉजी हम भी पढ़ते हैं, लेकिन एक आदमी ने इसको बनाया और हम इसके पीछे भागते हैं, तो सरस्वती का से निर्माण हुआ और हम उसे लक्ष्मी देते हैं। लेकिन हम सोचते नहीं हैं ऐसे। कहानी में वही बता रहे हैं कि वैकुंठ का निर्माण करना है तो स्वयं लक्ष्मी आनी चाहिए। तो एप्पल का वैल्यू देखिए, आज ट्रिलियन डॉलर कंपनी मेरे आंखों के सामने बना है। I was born and I know that Apple, Apple, Google, these are all knowledge, ज्ञान को यूज किया। और मैं जितना भी देखता हूं सर, अरे ये तो शास्त्र में लिखा, ये तो शास्त्र में लिखा है, ये तो शास्त्र में लिखा है, थियरी, बट उन्होंने प्रैक्टिस किया है। They are able to get Lakshmi. तो केवल हाँ हमारे पास राम है, हमारे पास विष्णु है, अरे अप्लाई करो। गरुड़ दृष्टि समझा दिया मैंने, सर्प दृष्टि समझा दिया, समझने से थोड़ी ना Mukesh Ambani बनोगे, कुछ तो करना पड़ेगा, रिस्क लेना पड़ेगा। So that is important. So giving the explanation is easy. मैं किताब लिखता रहता हूं, लिखता रहता हूं, मुझे पता है मार्केट है इसके लिए। तो I always tell people in Bombay कि देखो, तुमने Ramayana Mahabharat, why do you write Ramayana Mahabharat, ऐसे इससे मैंने बॉम्बे में फ्लैट खरीद लिया। <laughs> सरस्वती से लक्ष्मी और मेरे तरफ आई लक्ष्मी। मेरा ये एक रूल है कि इतना अच्छा काम करो कि लोग तुम्हें बुलाते रहें इंटरव्यूज के लिए, जॉब्स के लिए। तो जितने भी मेरे, मैं कभी पब्लिशर के पास नहीं गया, पब्लिशर मेरे पास आते हैं। अभी तक एक, एक भी पब्लिशर के पास मैं नहीं गया हूं। जितने भी मैं लेक्चर देता हूं, I give lectures internationally, I have always been invited, I never go to people, because शास्त्र में लिखा है कि अगर लक्ष्मी तुम्हारे तरफ आएगी फिर वैकुंठ की प्राप्ति होती है। तो कैसे लक्ष्मी को अपनी तरफ लाओगे? सरस्वती का अध्ययन करके। So I try to do it and do it and do it and do it, refine it. जैसे दूध से मक्खन, मक्खन से घी निकालते रहो, निकालते रहो, निकालते रहो, और उसका स्वाद आता है। एंड जैसे वो किचन में स्वाद आता है, and people will come to the kitchen, वो आएंगे। जैसे, अ, जो हनी का बी होता है, it will come to the flower. So you have to do such a thing. We see that everywhere in the world. Japanese products इतने एक्सपेंसिव होते हैं, हम खरीदते हैं उनको। क्यों खरीदते हैं? पैसे क्यों देते हैं उनको? Because the products are such good quality. Why is that good quality? वहां का डिजाइन थिंकिंग देखिए, the amount of Saraswati there.
I did one show for an international channel. मैं इंडिया के इंडियन ये बॉलीवुड के साथ भी काम किया है मैंने, इंडियन चैनल्स के साथ काम किया है, इंटरनेशनल चैनल्स के साथ काम किया है। दोनों मुझे पैसे दिए हैं, लेकिन भूख मुझे हमेशा वेस्ट में दिखाई देती है। इतना रिसर्च, इतना मुझे एक एक रुपया का वो निचोड़ निचोड़ के नॉलेज निकालते हैं। इंडिया में कोई नहीं, पैसे दे देंगे मुझे, लेकिन हमें सब कुछ पता है। वो हमेशा ये स्पर्धा होती है उनके साथ कि अच्छा जो तुम्हें पता है मुझे उससे ज्यादा पता है। तो बोला सर स्पर्धा से सरस्वती नहीं आती है, क्यूरियोसिटी से आती है। आर यू क्यूरियस कि मेरे पास कुछ है जो आपके पास नहीं है, इसलिए आपने मुझे बुलाया है। अगर आप इसलिए बुला रहे हो कि मुझे कंफर्म करना है कि जो मुझे पता है वो देवदत्त को पता है, तो फिर वो ग्रोथ नहीं होता, ब्राह्मण नहीं होता है। तो मैं जब ब्राह्मण शब्द इस्तेमाल करता हूं तो वामपंथी दल को बहुत गुस्सा आता है कि देवदत्त इज अ ब्राह्मणिकल मनुवादी। आप राइट के तरफ जाओ, दक्षिणपंथी के पास जाओ तो बोलते वामपंथी, वामपंथी के पास जाओ, दक्षिणपंथी को कोई पढ़ता नहीं है। मार्क्स पढ़ो, वाल्मीकि जी पढ़ो, व्यास पढ़ो, मार्कंडेय पढ़ो, but you also have to read Descartes and you read Foucault and you have to read science, physics, chemistry, biology. अगर आप मेरी किताब यहाँ पे देखिए, ये मेरा किंडल है, आप जस्ट टू शो कितना ये जो किताबें हैं कहाँ से आती हैं। ये देखिए कितनी किताबें हैं। Peggy Mohan, Wanderers Kings Merchants, कितना होगा, कितनी किताबें होंगी मेरे पास इस किंडल में? I don't know how to count it, but अभी just get a list of it. देखिए टॉपिक्स, यहाँ लोकमान्य टिलक की किताब आर्टिक सर्कल, यहाँ वेदों की किताब, यहाँ डॉटर्स ऑफ मुगल्स की किताब। देखिए connection, Lords of the Deccan, folk tales of Mithila, just play, गे board games of India, Ashoka के ऊपर किताब, टिबेटन बुद्धिज्म के ऊपर किताब, इस्लाम के ऊपर किताब, मिडेवल इंडिया के ऊपर किताब, एलिफेंट हिस्ट्री के ऊपर किताब, नोमैड्स के ऊपर किताब, पढ़ना पड़ता है। ये साई दीपक की किताब, इंडिया भारत, जॉन की की किताब। ये नहीं कहूँगा कि अरे वो दक्षिणपंथी है मैं नहीं पढ़ने वाला हूँ, ये वामपंथी हूँ मैं नहीं पढ़ने वाला हूँ। सरस्वती हर रूप में आएगी आपके पास। ऐसे ही बांद्रा में फ्लैट नहीं बनता है।
ये बताइए, शास्त्रों में भी ये जैसे हमने वाम मार्ग तो सुना है तंत्र में, पर ये वाम और दक्षिण पंथ का झगड़ा वहाँ भी है क्या?
हाँ है ना, क्योंकि एक तंत्र परंपरा है और एक वेदांत परंपरा है। वेदांत परंपरा में आप ब्रह्मचर्य को महत्व देते हो, तंत्र में आप संभोग को इंपॉर्टेंस देते हो। तो भारत में बेसिकली दो ग्रुप्स होते हैं। एक कहता है कि भोग से दूर रहो, तो यानी कि योगी, और दूसरे तरफ होता है कि नहीं, योग से दूर रहो, भोग करो। भोग और योग, ये दो स्कूल्स ऑफ थॉट हैं।
तो भोग भी या योग, भोग योग, शिवजी योगी है जिनको भोगी बनाया जा रहा है। कामशास्त्र किसने लिखा है? शिवजी और शक्ति के बीच में जो संवाद हुआ था वहां से कामशास्त्र का निर्माण हुआ है, तंत्र शास्त्र का निर्माण हुआ है। So it comes from Shiv Shakti संवाद। जो नाथ संप्रदाय है वो मच्छिंद्रनाथ जी हैं, वो आते हैं शिव शक्ति के संवाद के साथ, क्योंकि शक्ति कहती है शिवजी से कि केवल अकेले आपको ज्ञान नहीं होगा, आप देवों के देव महादेव हो, उसका वैल्यू क्या है? आपने अपना भूख मिटा दिया, दूसरों की भूख नहीं मिटाओगे। What is the use if you have destroyed your hunger but दूसरों की भूख नहीं मिटाओगे? आपको कैलाश पर्वत से काशी आना पड़ेगा। यहां पे मैं अन्नपूर्णा के रूप में बैठूंगी, खाना परोसूंगी। So that the in India these हमेशा नेचर में क्या होता है ना, हमेशा एक ऑपोजिशन होगा। ये इंडियन थॉट है, कभी भी एक आइडिया कभी डोमिनेट नहीं करेगा।
उस संतुलन की लगातार लड़ाई।
दिल और देखिए, देखिए हमारा सिंबल क्या है, इंडिया का सिंबल एक धर्म चक्र है। तो एक, एक चक्र नीचे आता है फिर ऊपर भी जाता है, तो हमेशा एक टेंशन होती है। और ये टेंशन आपको ऋग्वेद में दिखाई देगा, सामवेद में दिखाई देगा, यजुर्वेद में दिखाई देगा। जैसे एक फोर्स और काउंटर फोर्स होता है। जैसे, अ, इन अ बिजनेस, अगर आप बिजनेस कर रहे हो तो एक ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट होता है, एक फाइनेंस डिपार्टमेंट होता है, एक लीगल डिपार्टमेंट होता है। मार्केटिंग और सेल्स के बीच में हमेशा लड़ाई होती है, फाइनेंस, अ, सेल्स टीम और लीगल टीम के बीच में लड़ाई होती है। ये जो टेंशन है इसी से गुड क्वालिटी निकलता है। जैसे, अ, इन योला in the, uh, journalism space, editorial एक स्पेस होता है और रिपोर्टिंग एक स्पेस होता है, दोनों के बीच में बहुत टेंशन होता है। Because editorial has a policy and reporter will say नहीं मुझे जो दिखता है मैं वही लिखूंगा, विच इज करेक्ट। फिर एडवर्टाइजिंग आता है and there is always tension between these three. तो there is always going to be tension. तो वामपंथी, वाई इज इट, जैसे अर्धनारीश्वर का चिन्ह है, what is more important, Shivji is important और शक्ति इज इंपॉर्टेंट? वामपंथी इज इंपॉर्टेंट, दक्षिणपंथी इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट, दोनों इंपॉर्टेंट है। एक अगर रहेगा तो दूसरे, you know, you can not have capitalism without communism and communism without capitalism, because you have to continuously हर चीज को एक बैलेंस करना पड़ता है। तो शास्त्रों में कभी किसी को एक पॉइंट को कभी इंपॉर्टेंट, देखिए जैसे आदि शंकराचार्य ने कहा अद्वैत, फिर इमीडिएटली रामानुजा ने कहा विशिष्ट अद्वैत, फिर मध्वा जी ने कहा कि नहीं द्वैत, तीनों को अपोज करने के लिए किसी और ने कहा नहीं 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 वेदांत नहीं चाहिए, ज्ञान योग नहीं चाहिए, भक्ति योग चाहिए। भक्ति योग ने कहा नहीं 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 कर्म योग चाहिए। अभी कंटिन्यूअसली इतना वेरिएशंस, क्योंकि nature, nature is diverse, nature loves diversity. तो कभी भी एक विचार, एक मत कभी नहीं होगा दुनिया में।
ये प्रकृति का नियम है। अहंकार, ये जो हमारी अहंकार होता है वो कहता है कि केवल एक मत रहेगा, one thought, one thought, one thought. अभी देखिए, इस्लाम में there is only one God, लेकिन शिया और सुन्नी बात नहीं करेंगे। सूफी एक अलग तरीका सोचने का, उसके अंदर भी विभाजन विभाजन विभाजन, बात नहीं करेंगे, सबको पता है। ईरान और अरब कंट्रीज में तो छत्तीस का आंकड़ा है। क्रिश्चियनिटी में one God one Jesus, but वहां पे प्रोटेस्टेंट होता है, कैथोलिक होता है, न्यू एज होता है। विवाद विवाद। भारत में शैव परंपरा, वैष्णव परंपरा, शाक्त परंपरा, वैदिक परंपरा, कर्मकांडी, ज्ञानकांडी, बहुवादी। इसलिए जैनियों में एक कॉन्सेप्ट है कि अनेकांतवाद, हमेशा अनेक वाद होंगे तो हमें अनेकांतवाद से जीना पड़ेगा। And Jains are the most successful business community in the world, क्योंकि उन्होंने कहा कि हर आदमी का मत होता है, धंधा करते रहो, किसी को कन्विंस करने की कोशिश मत करो, विवाद मत करो, सेल्स करो। मोस्ट सक्सेसफुल, अभी देखिए अडानी जी तो जैन है ना, युद्ध नहीं करना है। अंबानी जी श्रीनाथ जी के तो वैष्णव परंपरा के, वैकुंठ का निर्माण करो। अडानी जी जैन, अनेकांतवाद, लड़ाई मत करो, बिजनेस करते रहो, करते रहो, करते रहो, करते, कभी ऊपर कभी नीचे, कभी ऊपर, लेकिन balance sheet is important, cash flow is important, debt is important, ऋण इज इंपॉर्टेंट।
आ, मैं इससे पहले कि ऑडियंस की तरफ मूव करूं, एक सवाल मेरा और है जो आपके ही लिखे से आया है। आ, कृष्ण और राम की परंपरा को आप एक रूपक के तौर पर भी दिखाते हैं कॉरपोरेट में, कि जब आपको एक नया ऑर्डर इस्टेब्लिश करना है स्टार्टअप और वो सब, तो आप कृष्ण मोड में होते हैं, और फिर जब आपको एस ओ पीज़ बनाने हैं, ट्रेनिंग और प्रैक्टिस इंस्टीट्यूशन स्टैब्लिश करने हैं, तो राम मोड में आते हैं। वो थोड़ा सा अगर आप समझाएं, क्योंकि वो हम लोगों के दैनंदिन जीवन से जुड़ा हुआ है। We are suppose to think new, कि नई नई चीज़ें करें, फील्ड में जाकर करें, नई प्रोग्रामिंग करें। जैसे ये guest in the newsroom कुछ महीने पहले शुरू किया हुआ एक विचार है, प्रोग्राम है, और एट द सेम टाइम हम एस ओ पीज़ भी बनाते हैं, ये प्रोग्राम जाएगा तो उसमें कैमरा ऐसे लगे, चीज़ें फिक्स भी करते जा रहे हैं, लगातार स्टैंडर्डाइज भी करते जा रहे हैं। तो वो संतुलन कैसे पाएँ कि कहाँ कृष्ण मोड, कहाँ राम मोड, वो अपने विवेक, अभ्यास और अनुभव से आएगा या कुछ चीज़ें हैं जिनका खास तौर पर ध्यान रखना हो?
देखिए, जब हम श्री राम की बात करते हैं तो मर्यादा पुरुषोत्तम, जब हम कृष्ण की बात करते हैं तो लीला पुरुषोत्तम। एक रूल फॉलो करता है, एक रूल तोड़ता है, दोनों धर्म स्थापना करते हैं। तो धर्म और नियम का कोई संबंध नहीं है।
राम नियम को फॉलो करता है, कृष्ण नियम को तोड़ता है, लेकिन दोनों धर्म का पालन करते हैं, क्योंकि धर्म का मतलब है मत्स्य न्याय के विपरीत जाना। मत्स्य न्याय का अर्थ क्या है? बड़ा छोटे को निगलता है। तो कोई भी रिलेशनशिप में एक बड़ा होता है, एक छोटा होता है, और हमेशा बड़ा छोटे को हावी करने का प्रयत्न करता है। ये नेचुरल है, प्राकृतिक है। धर्म का मतलब है जो बड़ा होता है वो छोटे को मैनेज करना चाहिए और उसका उद्धार करना चाहिए। तो राम रावण का उद्धार कर रहे हैं, कृष्ण पांडवों और कौरवों दोनों का उद्धार कर रहे हैं। तो ये, लेकिन एक रूल बन, रूल करते कर, अभी राम मर्यादा पुरुषोत्तम क्यों है? ये उनका स्व इच्छा नहीं है, वो रघुकुल के बड़े ज्येष्ठ पुत्र हैं। राजघराने के बड़े पुत्र को रूल तोड़ने का परमिशन नहीं दिया जाता। श्री कृष्ण ग्वाले के घर के छोटे बच्चे हैं, छोटे बच्चों को रूल तोड़ना अलाउड है। तो इसलिए दोनों का चरित्र ठीक से समझना चाहिए। तो हम बोलेंगे नहीं मैं मैं राम जैसा हूं कृष्ण, बट इतना आसान नहीं है, क्योंकि अगर आप ध्यान से देखें, राम के विपरीत खड़ा हुआ है रावण, जो रूल तोड़ता रहता है। तो रावण भी रूल तोड़ रहा है, कृष्ण भी रूल तोड़ रहे हैं, दोनों में अंतर क्या है? और अगर कृष्ण के विपरीत खड़ा हुआ है दुर्योधन, दुर्योधन रूल कभी नहीं तोड़ता है। बोलता है कि भैया मैं रूल से कम करूँगा, सब कुछ रूल के हिसाब से। लेकिन सबको पता है चंट है ये। जैसे लॉयर्स होते हैं ना, हमेशा रूल्स फॉलो करते हैं, और कृष्ण को पता है ये चंट है। उद्योग पर्व अगर हम पढ़े, Udyog Parva is a classic court case, जहाँ पे कृष्ण उसे धीरे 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 करके उसको कॉर्नर कर रहे हैं, कॉर्नर कर रहे हैं कि सच बोल, सच बोल, सच बोल, और बोलते हैं सुई की नोक जैसी दी भी बेसिकली मुझे नहीं देना है, मैं केवल नीति को यूज कर रहा हूं, लेकिन मेरी इच्छा है मैं कुछ नहीं दूँ मेरे भाई को, शेयर नहीं करूँगा। तो अभी दुर्योधन भी रूल फॉलो कर रहा है, राम भी रूल फॉलो कर रहे हैं, दोनों में अंतर क्या है? रावण रूल तोड़ रहा है, कृष्ण भी रूल तोड़ रहे हैं, दोनों में अंतर क्या है? जो भी रूल फॉलो कर रहा है, आपके टीम में कोई रूल फॉलो करता है, आपके मन में आएगा ये राम है या दुर्योधन? वो कहेगा नहीं सर मैं तो राम हूँ, आपको लगेगा है दुर्योधन। और जब कोई रूल तोड़ता है तो बोलेगा सर हम तो कृष्ण जैसे हैं, हम तो तोड़ते हैं। क्या वो हिंदी फ़िल्म में एक सॉन्ग है ना, वो करे तो कैरेक्टर ढीला, हम करे तो क्या कहना है, वो करे तो रासलीला, मैं करूँ। और मैंने जो लाइन पढ़ा है सर, हे भगवान इसको शास्त्र का कुछ ज्ञान नहीं है, बट फेमस हो गया सॉन्ग।
जी।
बट क्योंकि समझ पे नहीं आता है कि देखो रावण भी रूल तोड़ता है, कृष्ण भी रूल तोड़ते हैं, लेकिन हम पूजा करते हैं कृष्ण जी का, रावण का नहीं। हम पूजा करते हैं राम की, दुर्योधन की नहीं, क्योंकि दोनों धर्म स्थापना कर रहे हैं। रिलेशनशिप ने अपना अहंकार को इंपॉर्टेंस नहीं देते, दूसरे के अहंकार को मैनेज करते हैं कि बेचारा इतना इनसिक्योर है कि वो हावी होना चाहता है मेरे ऊपर, वो मैनिपुलेट करना चाहता है। उसे ये नहीं पता कि जंगल में उसका कोई स्थान नहीं है, कोई एक पेड़ जंगल नहीं बनाता, जितना भी बड़ा पेड़ हो, जंगल में पेड़ आते हैं जाते हैं। और ये Ramayana और Mahabharat में बताया जाता है। तो श्री कृष्ण, तो जब हम राम और कृष्ण की बात करते हैं तो हमें, मैं इसको के आर डी आर मैट्रिक्स करके बिजनेस स्कूल में पढ़ाता हूँ और सबको अच्छा लगता है, लेकिन द फैक्ट इज ज्यादातर आप जिंदगी में दुर्योधन और रावण को मिलोगे, राम और कृष्ण कभी मिलते ही नहीं।
जी।
मैं जब भी ये लेक्चर देता हूं, मेरे सामने बहुत श्रीमंत, you know, very successful people, वो हमेशा बोलेंगे सर हम तो विष्णु हैं। Sir of course sir, very good, <laughs> क्योंकि मेरे पास पैसे हैं तो मैं विष्णु ही हूं ना।
अच्छा,
आप अभी मुझे तो उनसे पैसे निकालने हैं। मैं बोला हाँ सर, अगर मैंने आपसे अग्री कर लिया तो मैं
तू विष्णु है, तुझे पता नहीं तू है, मैं मान गया।
अभी करना क्या है। इतना मूर्ख आदमी है, इतना मूर्ख आदमी है कि इतनी आसानी से विष्णु बन जाते हो, तो मैं करूं क्या? तो इतना दस घंटे का लेक्चर के बाद बोलता है सर मैं Vishnu. Sir very good, failure. तो बेसिकली टीचर के हिसाब से मुझे बहुत बुरा लगता है। <laughs> मैं वापस एक और किताब और अच्छा लिखूंगा, बिकॉज फिर आप सोचते हो कि क्यों मेरी बात नहीं सुनते। फिर आपको याद आता है कि देखो कृष्ण ने युद्ध रोकने की प्रयास की, वो भी असफल रहे। अगर कृष्ण असफल रहे तो हम भी असफल रहेंगे। तो टेंशन नहीं लेने का लाइफ में, पैसे ले लो बस चुप रहो।
वेरी गुड जी। किसी का सवाल है क्या? हाँ आइए जीशा।
हेलो सर, जब आपने शुरुआत की ना, वो एक बात मेरे दिमाग में रहेगी जब आपने बोला कि उनका अ, गरुड़ दृष्टि,
और सर्प दृष्टि।
हाँ, तो विच इज़ ग्रेट, होना चाहिए वैसे vision, but sir no one could have seen Covid और द पैंडमिक हैपनिंग ना। जितना भी आप प्लान करो, five year plan, ten year plan, जब ऐसे कुछ हो जाता है, हाउ, जैसे आप बिजनेस स्कूल्स की बात करें तो as a leader how do you account for that?
देखिए भगवान भी बोलते हैं ना, फल की चिंता मत करो। There are no guarantees in life, there are no guarantees in life. अभी आप जाते जाते रास्ते में एक्सीडेंट हो जाएगा, फिनिश्ड। कल भूकंप आया, कितने लोग की जान चली गई। Life is full of accidents. कब क्या होगा। अभी शास्त्रों में कहा गया कि एक आदमी रास्ते में चलते चलते फूल फेंक दिया, वो फूल श्री एक शिवलिंग के ऊपर गिर गया। शिव ने कहा कि इसको मोक्ष दे दो, था चोर, लेकिन आप बोलोगे अरे बाप रे क्या लक है उसका।
You know, so life is not a predictable algorithm. आप, हम बनाना चाहते हैं कि लाइफ को प्रेडिक्टेबल होना चाहिए, है नहीं, नहीं तो मजा क्या होगा? There is no fun in life. Life is about unpredictability. कल क्या होने वाला है, देयर इज नो गारंटी। इसलिए एंजाइटी होता है कि भैया will I succeed, maybe not. जितने भी जीवित प्राणी होते हैं दे आर ऑल एंक्शियस कि you know when अ, नाग होता है, शिवजी के नाग होता है ना, नाग चूहे के पीछे भाग रहा है कि मैं इसको खा जाऊंगा और फिर मुझे भोग मिलेगा, लेकिन उसी समय ऊपर से गरुड़ आके उसको खा लेता है। So every time you are focused on something, somebody else is focusing on you. तो हम किसी और पे फोकस कर रहे हैं तो कोविड हमारे ऊपर फोकस कर रही थी। इससे बट क्या कोविड से हमारी ज़िंदगी में बदलाव आया? क्या हम और नम्र बने? अभी भी अहंकार है। कोविड के पहले भी अहंकार था, अभी भी अहंकार है कि कुछ नहीं हुआ इंडिया में, everything is fine, good for you.
Garuda दृष्टि की हम अपने हेल्थ स्ट्रक्चर को मजबूत बनाएं ताकि भविष्य में जब इस तरह की समस्याएं आएं तो हम ज़्यादा तैयार हों। जैसे हम सर्दियों के आने से पहले धूप में स्वेटर सुखाना शुरू कर देते हैं। जी अगला सवाल। हाँ हाँ आइए आइए।
सर मेरा सवाल ये है कि आप कह रहे थे कि इन लोगों का जन्म उद्धार करने के लिए हुआ है, ज- अ, कृष्ण जी का या राम जी का। तो जब इन लोगों का जन्म उद्धार करने के लिए हुआ था तो इनके सहयोगी के रूप में लक्ष्मण जी को या बलराम जी को या हनुमान जी को क्यों जन्म, जब वो अकेले ही सारी चीज़ें कर सकते थे? एक सवाल ये। और दूसरा ये था कि जब समय अनंत है तो उसको चार ही युगों में क्यों बांटा गया जबकि दिन और साल की सीमा रखी गई?
तो अभी अब दो प्रश्न पूछ गए तो मैं पहला प्रश्न भूल गया।
पहला प्रश्न ये कह रहे हैं कि जब राम और कृष्ण स्वयं में इतने सक्षम हैं तो उन्हें सहयोगियों की जरूरत क्यों आ पड़ी, बलराम की, लक्ष्मण की, हनुमान की?
देखिए, अम, सर पूरा कर, काम कर सकते हैं, लेकिन टीम की आवश्यकता होती है, क्योंकि वो भी एक दिन चले जाएंगे और किसी को रिप्लेस करना पड़ेगा। Everybody has to go away one day, तो you have to prepare the next generation. इसको टैलेंट मैनेजमेंट कहते हैं, टीम वर्क कहते हैं। अगर हर चीज़ भगवान ही करे तो फिर प्राणी का आवश्यकता क्या है? तो हर आदमी को ये उद्धार का कॉन्सेप्ट का मतलब आप आउटसोर्स नहीं करते हो भगवान को उद्धार, आप दूसरों के उद्धार क्यों नहीं कर सकते? जब हम कहते हैं कि हमारे भीतर नारायण है, इसका मतलब है कि क्या हम लोगों का उद्धार कर सकते हैं?
तो उसमें भगवान ही क्यों, तीनों लोग भगवान ही जन्म लिए। इंसान की तो जरूरत पड़ी, समझ में आता है कि आने वाले जनरेशन के लिए काम हो रहा है, लेकिन तीनों तो भगवान ही थे ना। जब एक भ...
हाँ, वो सब आपके अंदर ही है। देखिए, आपको, आप इसको बहुत ही एक्सटर्नलाइज कर रहे हैं।
सब अंदर ही है। रावण आपके अंदर तो दिखाई दिया होगा, पत्नी से पूछ लीजिए। <laughs>
क्या शादी नहीं हुई है? मैं ऐसा लग रहा है कि तुम प्रतीक्षा में या नहीं करी है।
रावण दिखेगा, रावण दिखेगा, एक समय आएगा रावण दिखेगा।
हैं? ये आपका बयान है, मेरा नहीं है। जी।
जितने भी शास्त्र के पात्र होते हैं वो सब हमारे अंदर है। अगर बाहर ढूंढ रहे हो समय लगेगा। एक भी चीज किताब में जो लिखी हुई, एक भी चीज बाहर नहीं है, सब अंदर है, चित्त के भीतर है। लेकिन वो लिखा गया है स्टोरी टेलिंग, बिकॉज वो ईजी है अंडरस्टैंड करने के। Story telling is always easy to understand, but it's always inside you.
माना x.
Why is it difficult to help people? One of the most difficult thing in this world is to help people. जंगलों में पशु भोग चाहता है, वो योग की चिंता नहीं करता। मनुष्य केवल वो प्राणी है जो योग की चिंता करता है। तो वाई, बट हम we don't, we are, it's very difficult. हमारा नेचुरल इंस्टिंक्ट है to go towards the animal instinct. अभी कोई भी ऐप नहीं है जो ईर्ष्या को कंट्रोल कर सके। जितने भी ऐप्स बनाए गए हैं, एक भी ऐप नहीं है दुनिया में जो ईर्ष्या को कंट्रोल कर सके। ईर्ष्या हमारे भीतर है। जब भी ईर्ष्या आती है तो दुर्योधन को याद रखना चाहिए। हमारे अंदर का दुर्योधन जाग उठता है किसी का सक्सेस देख के, और है हमारे भीतर वो दुर्योधन, लेकिन हम देखना नहीं चाहते। हमको लगता है नहीं नहीं नहीं, हम तो पांडव हैं, लेकिन वो सभी पात्र हमारे भीतर हैं। And they are continuously, ये, ये कहानी के माध्यम से आप इसको बोल सकते हैं साइकोलॉजी टेक्स्ट्स, जिंदगी का कहानियां। So it is a very easy way of understanding very rapidly. एक ही घंटे में आपको दस हजार साल का नॉलेज मिल जाएगा।
जो पहर, जो समय की अवधारणा अनंत की है, जो नासदीय सूक्त वाली जो बात है।
तो नासदीय सूक्त में युग का कॉन्सेप्ट नहीं है।
जी।
ऋग्वेद में युग की बातें नहीं होती। युग की बातें केवल पुराण शास्त्र में होती है। पुराण शास्त्र दो हजार साल पुराने हैं और ऋग्वेद तीन हजार के ऊपर है। और ऋग्वेद में आ, आ, ये युग का कॉन्सेप्ट नहीं है। चातुर्युग का कॉन्सेप्ट, चातुर्वर्ण का कॉन्सेप्ट, चातुर आश्रम का कॉन्सेप्ट, चार चार चार, ये एक प्रकार का समझाने का तरीका होता है। देखिए, it's a mathematical principle. अगर आप कोई प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो तो उसको सिंप्लीफाई करने के लिए मैं हमेशा आपको कहूंगा कि अच्छा tell me three things you can do today.
यानी कि जो अनंत है, जो इनफाइनाइट है, मैं उसको फाइनाइट कर देता हूं और इमीडिएटली आपका दिमाग चलता है कि अच्छा tell me three things to do today, because अगर मैं बोलूं आज क्या करने वाले हो, आप नर्वस हो जाओगे। लेकिन अगर मैं बोलूं कि tell me three things you want to do और tell me one thing you want to do today, तो इट इमीडिएटली वो क्या होता है, आपने उसको फॉर्मेट कर दिया और सिंपलीफाई कर दिया अपनी लाइफ को। वैसे ही अपनी जिंदगी को मतलब four stages of life, it is a way of explaining, it's एक, एक मेथड है ये, and it's a method that we use every day कि you know four directions होने चाहिए, किस तरफ जाओगे तुम, तो आप सोचने, it sort of helps you think in a particular way. इसका मतलब नहीं कि वह सही है, it is just a method, a trick, a tip. चार युग होते हैं, चार वर्ण होते हैं, चार आश्रम होते हैं, तो it's a way of explaining, you know, सात, कहीं सेवन का डिवीजन होता है, कभी आठ का डिवीजन होता है, eight directions are there, time के you know three past tense, present tense, future tense, simple, you know, length, breadth, height, तीन, शिव जी के तीन। So it's a way of remembering. Shiv के तीन आंखें हैं, बेल पत्ते में तीन पत्ते होते हैं, तीन तीन तीन, चार चार चार, चतुर्भुज। तो it's a way of explaining things, ताकि बहुत चीज़ें आपको याद रखेगी। एक दो तीन चार पाँच छः, गणित आ जाएगा, and you are able to. अब आप पूछिए इतना नॉलेज आप कैसे, how do, how does my brain remember all this? एक एल्गोरिथम चल रहा है ना वहाँ पे, रूल बुक है, तो ये सब रूल बुक्स के टिप्स हैं, and if you understand it, it's very fast, you pick it up very fast. But वो you know it is exponential, hockey stick होता है, पहले बहुत स्लो होता है, इट्स लाइक जिम ना, अभी हम तो जिम नहीं जाते तो पता चलता है आपको, लेकिन जो जिम जाता है उसे पता है, वो बोलेगा सर दो मिनट में हो जाएगा, दो मिनट में हो जाएगा, <laughs> नहीं मुझसे नहीं होगा। लेकिन I am a brain gym में जाता हूँ मैं, and my gym is this, it's an intellectual gym. और यहाँ पे these are the dumbbells, that's all.
जी आए, आगे आए।
एक सवाल मेरा आपसे है कि <clears throat> थोड़ा बहुत जो मैंने पढ़ा है, भारतीय नास्तिक परंपरा वो जब प्राचीन काल में बहुत मजबूत थी, आज के भारत में वो भारतीय नास्तिक परंपरा हमारी सामाजिक परंपरा का हिस्सा क्यों नहीं बन पाया? छठी शताब्दी ईसा पूर्व छोटे-छोटे सेक्ट्स थे, बुद्धिज़्म और जैनिज़्म को छोड़ भी दीजिए, मक्खलीपुत्त गोसाल, अजित केसकंबलिन, ये सब बिल्कुल पदार्थवादी विचार रखते थे, लेकिन ये ख़त्म हो गए। सांख्य दर्शन, नागार्जुन वगैरह के बारे में वैशेषिक हम लोग बात करते हैं, लेकिन हमारी स्मृति में कृष्ण, राम, ये सब, शिव, पार्वती, ये सब हैं, लेकिन वो, वो परंपरा ख़त्म हो गई। उसके बारे में थोड़ी सी बात कर लें तो अच्छा रहेगा।
और इस पे एक सप्लीमेंट्री सवाल कि आज के युग में इसको एक गाली की तरह इस, इस, अरे ये तो नास्तिक है,
तो अनफॉर्चुनेटली इतना सिंपल आंसर नहीं है। आपका जो क्वेश्चन का जो फ्रेमिंग है, it's based on certain assumptions. ऐसा देखा जाए तो ऋग्वेद में भी देवता भगवान के बारे में नहीं बताया गया है। तो अगर आप ठीक से देखें तो ऋग्वेद लेन देन की बातें करती है। तो इट इज अबाउट स्वाहा और तथास्तु, देना लेना। तो देवताओं के बारे में नहीं बात। देवता को प्रशंसा करो और उनसे कुछ पाओ। तो अगर हम वेद को देखें तो भगवान के सामने पूज, उन, अगर जब हम भक्ति की बात करते हैं तो वहां पे भी लेन देन की बात होती है। भगवान को आप नैवेद्य दो और प्रसाद पाओगे। जब तक नैवेद्य देते रहोगे तभी प्रसाद मिलेगा। भक्ति परंपरा जिसे हम कहते हैं, जो आजकल भक्ति परंपरा, it is only three four hundred years old, कि भगवान, भगवान आपका प्रॉब्लम सॉल्व कर देंगे। ये सामंतवाद से आता है, जहां पे हम बोलते हैं कि हम सब आउटसोर्स कर देते हैं कि पिताजी सब प्रॉब्लम सॉल्व कर देंगे। अभी भी दिल्ली में बोलते हैं ना, जानते हो मेरे पिता पिताजी कौन है। ये भक्ति योग है कि पिताजी सब सॉल्व करेंगे, मैं कुछ नहीं सॉल्व कर सकता, मैं इतना निकम्मा हूं कि आई कैन डू नथिंग. लेकिन उपनिषद में हमेशा कहेंगे कि अहम ब्रह्मस्मि, you are capable of doing things. तो ये नास्तिकवाद आस्तिकवाद, ये जो डिवीजन होता है, पहले तो जब आस्तिक शब्द इस्तेमाल होता है, it does not mean faith in God, it means faith in marriage. नास्तिक परंपरा वो होते थे जहां पे विवाह नहीं करते थे। तो बुद्धिज्म, जैनिज्म, योग परंपरा, सबको नास्तिक कहा जाएगा, क्योंकि वो श... हम पुनर्जन्म में विश्वास नहीं करते, पितृ ऋण में विश्वास नहीं करते, इसलिए विवाह में विश्वास नहीं करते, इसलिए हम योगी बनेंगे, बौद्ध बनेंगे। हम हमें इस संसार से तो सो आस्तिकता का मतलब है टू एक्सेप्ट द वर्ल्ड, ये जो रीबर्थ का साइकिल है, that was the concept. So ये जो हम बोलते हैं ना theist and atheist, that's a colonial translation which has come. तो इट
और जो ये व्याख्या होती कि जो वेदों को प्रमाण नहीं मानता वो नास्तिक है।
हाँ, तो वेद में क्या है? वेद में पितृ ऋण की बातें होती हैं। तो जब वो जब अभी देखिए, जब वेद शब्द इस्तेमाल होता है, कौन से वेद की बात कर रहे हैं वो? वेदांग की बात कर रहे हैं, वेदांत की बात कर रहे हैं, क्योंकि धर्मशास्त्र की बात कर रहे हैं। तो जब बोलते हैं वेद को प्रमाण नहीं मान, मीन्स क्या, व्हाट डज इट मीन? ये सेंटेंस तो बहुत ही ड्रामेटिक होता है, वो बॉलीवुड में बहुत लोग बोलते रहते हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि वह पितृ ऋण में विश्वास नहीं करता, वो श्राद्ध में, पितृपक्ष में श्राद्ध नहीं देगा, इसलिए विवाह नहीं करेगा। विवाह, याद रखिए, बौद्ध और जैन धर्म का सर्वश्रेष्ठ पोजीशन इज ब्रह्मचर्य और संन्यास।
वेद, अगर आप मनुस्मृति पढ़े तो the most important thing is शादी करना अनिवार्य है, शादी करना अनिवार्य है, बच्चा पैदा करना अनिवार्य है। तो हम जब कहते हैं कि वेद को नहीं मानता है, इसका मतलब है कि वह संन्यासी बनना चाहता है। लेकिन धीरे धीरे संन्यास परंपरा भी वेद में आ गया, जो शंकराचार्य से आता है। तो that is a very later phenomena, जो you know this is a later later phenomena. तो इसके मीनिंग्स, ये जो we use these words very casually because जो टेक्स्ट बुक्स लिखे गए थे they were written in the eighteenth and nineteenth century and they are new ideas. अभी जो रिसर्च किया जा रहा है, if you read कि आस्तिक वर्ड का मीनिंग क्या है, I will show you books to read and you will see the meaning is so different. हमको जो बताया गया है स्कूल्स में और जो रेगुलरली यूज, अभी देखिए फॉर एग्जाम्पल न्याय शब्द का मतलब क्या है बताइए। Let's play this game. न्याय का मतलब क्या है?
जो कन्वेंशनल मीनिंग है वही हम लोग सब लोगों को मालूम है, जस्टिस है, अन्याय के अपोजिट जो होता है वो न्याय है।
हाँ एग्जैक्टली। अभी संस्कृत में न्याय का मतलब है rational thought. So the meanings keep changing. So you so when you give this question, it is not a, I have to first analyze आपका क्वेश्चन कहाँ से आया, because what is the assumptions that you have.
वो मैं बताता हूँ आपको, वो मैं बताता हूँ आपको। मैंने आपको मेरे जो सवाल पूछा था उसमें अंतर्निहित था वो। मैंने सवाल आपसे ये पूछा कि जो परंपरा जिसको नास्तिक परंपरा कहा जाता है, आपने उसका अभी एक नया अर्थ दिया, जब कम से कम मेरे लिए नया है। जो नास्तिक परंपरा कही जाती है, सांख्य दर्शन या ये सब, वो भारतीय सामाजिक परंपरा में आज के मॉडर्न डे इंडिया में वो परंपरा गायब क्यों हो गई है, जबकि राम, कृष्ण, शिव और जो सनातन परंपरा है वो हमारी मुख्य परंपरा हो गई है। पहले ऐसा माना जाता है, जितना भी हमने पढ़ा, कि ये सब विचारधाराएँ आपस में, चाहे आप भगवान पर, ईश्वर पर यकीन करते हो या ना करते हो, साथ-साथ चलते थे, ऐसा बताया गया हमें। और ये, ये तो क्या ये परंपरा क्यों ध्वस्त हो गई, क्यों खत्म हो गई?
अभी फर्स्ट ये देखिए, पहली बात है कि हम आख्यानों के ऊपर लिखते हैं और आपका प्रश्न इतिहास का है। एक घंटा आख्यान शास्त्र पढ़ाने के बाद आपने मुझे इतिहास का प्रश्न पूछा,
<laughs> ठीक, क्षमा चाहता हूँ, क्षमा चाहता हूँ।
इसीलिए मुझे हेल्पलेस लगता है कि लोग कुछ और ही पूछ लेते हैं।
I have a question, though we haven't talked about it, हमने उस पर अभी तक बात नहीं करी। I have a question on homosexuality which you have spoken about largely. Um, बहुत सारी जगह इसको टैबू माना जाता है, पूरे वर्ल्ड में हम का, काफ़ी काफ़ी जगह देखते हैं समलैंगिकता पे बात होती है। तो what is your, what you have to say?
आपने जब शिखंडी किताब लिखी और उसके बाद भी समझे तो बहुत सारे आपने हमें हमारे आख्यानों से उदाहरण दिए कि कैसे ये प्रकृति के साथ सम है, क्योंकि सबसे बड़ा आर्ग्यूमेंट जो देते हैं लोग, अरे it's in natural, अगर ऐसा होता तो फिर दो धर्म, दो लिंगों में विभाजन क्यों करती प्रकृति।
देखिए
और शास्त्रों का फिर हवाला देखेंगे साहब ये धर्म विरुद्ध हो जैसे,
देखिए, जो जो जोर जोर से चिल्लाते रहते हैं ना, वो ज़्यादातर अज्ञानी होते हैं, तो उनकी तो बात सुननी ही नहीं चाहिए, because they are shouting all the time because they want to not listen. So I, जब ये लोग ऐसे बोलते हैं तो मुझे पता, इमीडिएटली पता चला, ये पहले मैंने सुना कि, uh, इट इज़ अननेचुरल। अब ये वर्ड अननेचुरल मैंने प-, पहली बार जब मैंने देखा तो बोला ये आया कहाँ से है? इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में आ गया है। कहाँ से आया? पाश्चात्य सभ्यता से आई है। मैं क्यों पाश्चात्य सभ्यता को स्वीकार करूं? और फनी थिंग इज, जो अपने आप को भारतीय मानते हैं उन्होंने इसको स्वीकार कर लिया। सभी ब्राह्मणों, ये सब जो हम धर्म के हैं, बोला अरे रे रे रे, ये तो पूरा वेस्टर्न कॉन्सेप्ट है। क्योंकि भगवत गीता में श्री कृष्ण कहते हैं कि जितना भी तुम दुनिया में देख रहे हो वो सब मैं हूं। तो ऐसी जो धर्म का जो कल्पना कर रहे हैं, जहां पे भगवान बोल रहे हैं कि एवरीथिंग इज मी, यहां पे कुछ अप्राकृतिक हो ही नहीं सकता। सब कुछ प्रकृति के भीतर है, भगवान के भीतर। वहां पे एक लाइन है जहां श्री कृष्ण कहते हैं मेरे दो योनियां हैं। अभी ये रूपक है या लिटरल है? मैं पुरुषोत्तम हूं, I am the greatest man, और मेरे दो योनि हैं। ये कौन सी परंपरा में ऐसी भाषा इस्तेमाल की जाएगी जहां पे लिंग को इंपॉर्टेंस ही नहीं दी जा रही है? आप अगर मथुरा जाओ और ब्रजभूमि जाओ तो वहां गोपेश्वर महादेव जी हैं। तो शिव जी को कोई, हम बोलते हैं माचो शिव जी, माचो शिव जी, वहां नथ लगा के बैठे हुए हैं महारास करने के लिए। उनको टेंशन नहीं है कि मैं हाँ स्त्री रूप ले लूंगा। श्री कृष्ण विष्णु की बात कहे तो मोहिनी का रूप ले रहे हैं, उनको कोई टेंशन नहीं। तो ये जेंडर जो हम शरीर को इतना इंपॉर्टेंस देते हैं, मैंने कहा कि अगर आप भगवत गीता पढ़े हो तो वहां लिखा है कि शरीर क्या है, जब जन्म होता है तो आप नए कपड़े वस्त्र पहन लेते हो, मरते हो तो नए वस्त्र छोड़ देते हो। तो इतने वस्त्र को इतना इंपॉर्टेंस क्यों देते हो, आत्मा को इंपॉर्टेंस दो। तो मैंने ये लाइन पढ़ा था और फिर मैंने ये कॉन्स्टिट्यूशन में बोला कि ये तो दो अलग दुनिया से आई हुई है, क्योंकि जहां भगवत गीता हो सकती है यहां पे अननेचुरल शब्द हो ही नहीं सकता। तो वहां से मेरी इंक्वायरी शुरू हुई। तो फर्स्ट, जब तक आप भारतीय परंपरा को सचमुच में उसमें आप उसका विद्या नहीं समझ में आएगा तो आप कुछ भी इधर उधर से लेके जाओगे। You know, suddenly British ने जो कहा आपको लगता है हमारे धर्म में लिखा हुआ है, हमारे धर्म में तो कभी अननेचुरल शब्द इस्तेमाल ही नहीं हुआ है। तो you know, एक वो कोई एक वेरी फेमस थी, उन्होंने लिखा था किताब कोई सं, संभोग से संन्यास तक।
ओशो, रजनीश।
हाँ, तो मैं बचपन में मैंने सुना कि अरे ये सेक्स के बारे में लिखते हैं, बहुत एक्साइटिंग हुआ है। तो मैं पूना आश्रम पहुंचा, तो वहाँ पे किताब उठाया संभोग, पहली बार, इमेजिन those days, internet नहीं, कुछ नहीं, आप सेक्स की किताब उठा रहे हो तो आपका हाथ कांप रहा है और फिर उसको उठाते हो। और मैं क्या करता हूँ, हमेशा स्कॉलर के इंडेक्स पेज को देखता हूँ कि उसने कितना कौन से टॉपिक्स कवर किए हैं। It's a, I don't know, medical students जो होते हैं उनको ये पता है कि if you want to do well in exams you always don't table of content से शुरू मत करो, हमेशा इंडेक्स से शुरू करो।
I also do that.
And you have to do memorize everything, and it's, it's a very simple way of remembering a lot of things. तो मैंने देखा कि वहाँ पे उसने होमोसेक्सुअलिटी के ऊपर लिखा, तो मैंने जान किया कि उसने कहा कि होमोसेक्सुअलिटी इज अ सिन। तो ऐसे अरे ये तो अज्ञानी है, इसको तो पता ही नहीं शास्त्र के बारे में, इसने अनुभव ही नहीं किया है, इसने he keeps talking about sex but is वो केवल अपनी दुनिया में मग्न है, उसे पता नहीं कि दुनिया में अलग-अलग प्रकार के सेक्सुअलिटीज होते हैं, अलग-अलग प्रकार के, जैसे पशुओं में कितने प्रकार के सेक्सुअलिटीज होते हैं। नाग का सेक्सुअलिटी अलग होता है, बंदर का सेक्सुअलिटी अलग होता है, हंस हमेशा साथ में रहेंगे जन्म पूरी जन्म, लेकिन शेर ऐसे नहीं होता है। सो एवरी नेचर में विभिन्न प्रकार के सब, you know sexualities हैं। वैसे ही हमारे अंदर अलग प्रकार के सेक्सुअलिटीज वो अलग-अलग मनुष्यों में अलग प्रकार से व्यक्त होते हैं। तो ये तो मैं six, at the age of 16 I had understood कि अरे ये तो मुझे भगवत गीता में दिखाई दे रहा है वेरी क्लियरली, जहाँ भगवान भी बोल रहे हैं मैं पुरुषोत्तम हूँ लेकिन मेरे पास दो दो जोड़ियाँ हैं एंड कोई प्रॉब्लम नहीं है। मोहिनी की स्टोरी है, गोपेश्वर महादेव की स्टोरी है, तो बोला नहीं, नहीं, ये कुछ, ये तो पाश्चात्य लोग हैं। तो उस जमाने में I was considered to be, लोग मुझे दक्षिणपंथी मानते थे, अभी मुझे वामपंथी मानते। जब खट्टा होता है तो मीठा बनना पड़ता है, जब मीठा होता है तो खट्टा बनना पड़ता है।
मुंडे मुंडे मतिर भिन्ना। जी हाँ सिद्धांत।
आ, एक अभी राजेश ने जो सवाल पूछा उन्होंने जिस मैं मेरा सवाल उससे थोड़ा सा जुड़ा हुआ है। बाबा साहब अंबेडकर की एक किताब है रिडल्स ऑफ हिंदुइज्म, उसमें उन्होंने मेंशन किया है, और ये बार बार हम लोग के पॉलिटिकल डिस्कोर्स में ये बात उठती है कि हिंदुओं ने खासकर जब भी भक्तिकाल की बात होती है, जिसको रामचंद्र शुक्ल भी अपने हिंदी साहित्य के इतिहास में लिखते हैं, तो हिंदुओं ने अपने वैदिक देवी देवताओं की पूजा करना बंद कर दिया, जिनमें ग्रहों की पूजा की जाती थी।
जी।
फिर व्यक्ति पूजा शुरू हुई हिंदुइज्म में, राम और कृष्ण के किरदार आए और उनकी पूजा शुरू हुई। आ, और फिर उसको उसके लिए इस पूरी बातचीत के आसपास एक और पुछल्ला जोड़ा जाता है कई कई बार डिस्कोर्स में कि आ, हिंदू धर्म और सनातन धर्म का जो डिफरेंस है। कई कई लोग बोलते हैं नहीं हम हिंदुत्ववादी नहीं हैं, हम सनातन धर्म को मानते हैं ना, ये एक डिस्कोर्स। इस पूरी बातचीत पे क्या कहना है, क्या हिंदुइज्म बदला? क्योंकि आपकी किताब में जो जी सर,
देखिए क्या होता है ना, हम 1940s में जो लोग रहते थे उनका ज्ञान एक प्रकार का ज्ञान था। हम 2023 में रह रहे हैं, हमारे पास गैप कितना है? 70 साल का गैप है। इन these 70 years कितना रिसर्च हुआ है, हर टॉपिक में नए आइडियाज आए। तो जो उन्होंने पढ़ा और जो हम पढ़ रहे हैं उसमें बहुत अंतर है।
उनको सब ज्ञान नहीं था इतिहास के बारे में। ये जो आप बोल रहे हो लीनियर अप्रोच टू हिस्ट्री कि इसके बाद ऐसे हुआ, इसके बाद ऐसे हुआ, इसके बाद ऐसे हुआ, कैन वी चैलेंज दैट? कि ये जो आपका अंडरस्टैंडिंग है, जब हम बोलते हैं ऋग्वेद के बारे में, कौन सा ज्योग्राफी के बारे में हम बात कर रहे हैं? Let's find out. Rigveda most probably का अकरेंस, जो डिस्ट्रीब्यूशन है, is most probably Punjab Haryana side. जब यजुर्वेद अथर्ववेद आ रहा है तो फिर वो गंजेटिक प्लेन में आया है, साउथ इंडिया आया भी नहीं है अभी तक। साउथ इंडिया का रेफरेंस कब आने लगता है? पहली बार आता है अशोकन एडिक्ट्स में 2000। तुंगभद्रा के आगे अशोका कभी नहीं गए, तुंगभद्रा तक जाते हैं। So we don't consider the geography. हम भारत के बारे में बात करते हैं जैसे भारत एक ही है, बट वी डोंट रियलाइज ये जो आप हिस्ट्री बोल रहे हो ये किसकी हिस्ट्री बोल रहे हैं? उड़ीसा का हिस्ट्री बहुत ही अलग होगा। अगर मैं, मैं एक बार गया था राजस्थान और सब मुझे बोल रहे थे राजपूत राजपूत राजपूत, उस समय वो पद्मावत पिक्चर चल रहा था और सब राजपूत राजपूत, तो मैंने उनको पूछा गजपतियों के बारे में बताइए मुझे, तो वो इतने बड़े बड़े एक्सपर्ट्स थे वहां पे, एक आदमी को पता नहीं था गजपति के बारे में। I said you expect me to know everything about Rajputs, आपको उड़ीसा के गजपति के बारे में कुछ नहीं पता। आपको सो, वो बोले सोमनाथ को तोड़ा था, तो ऐसे जगन्नाथ को कितने बार अटैक किया था बताओ मुगलों ने? जगन्नाथ मंदिर जो है पुरी में कितने बार अटैक किया था मुगलों ने बताओ? एक आंसर नहीं। तो जब हम इतिहास के बारे में बताते हैं, ज्यादातर जो इतने कॉन्फिडेंस से बात करते हैं उनका ज्ञान बहुत सीमित है। Hinduism history in Odisha, Odisha का जो इतिहास है, हिंदू धर्म का इतिहास बहुत ही अलग है, महाराष्ट्र का बहुत ही अलग है, गोवा का और भी अलग है। अगर मैं सातेरी के बारे में बताऊं, बेताल देव के बारे में बताऊं, गंगा घाटी के लोगों को समझ भी नहीं आएगा मैं क्या बात कर रहा हूं। अभी कंटारा फिल्म देख के लोग एक्साइट हो गए हैं क्योंकि वो दैव भूतकाल के बारे में तो वो दक्षिण दक्षिण कर्नाटक की भाषा है, तुलु नाडु की भाषा है, तुलु है क्या भी लोगों को पता नहीं है। केरल में जाओ तो इतिहास बहुत अलग है, वहां ब्राह्मणवाद बहुत ही अलग है। तो जब हम बोलते हैं ना भारत का इतिहास ऐसा है, that is a very small way of looking at India, because that is why से जो 1947 में किताब लिखा था उसको, जैसे I give an example, Swami Vivekananda ने कभी हड़प्पा के बारे में जिक्र तक नहीं किया। क्यों? Because Harappan civilization was not discovered at the time of his life. उनको पता भी नहीं था हड़प्पा कुछ चीज है। It was discovered after his death. So उनका ज्ञान, अभी जब स्वामी विवेकानंद लिख रहे थे उस समय ब्रिटिश साम्राज्य था, ही वॉज राइटिंग, उनको पता था कि वहां पे आ, उनका जो वर्ल्ड था बहुत ही अलग था। हमारे ऊपर we are now living in a गणतंत्र, we are living in a republic.
हम इंग्लिश लोगों को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते भी नहीं हैं, तो उनकी जो राइटिंग्स है और हमारी राइटिंग्स में बहुत अंतर होता है। तो yes, I respect all these political leaders, Savarkar हो, गांधी हो, बट वो लोग की किताबें is outdated, it is old. 21वीं शताब्दी में they had never heard of feminism, सुना भी नहीं था, एलजीबीटी तो सुना भी नहीं था। ये जो विचार हैं, तो we should be very careful. आप जो हिंदू हिस्ट्री मुझे बता रहे हो, when I am reading it, I am like, I have never read this. फिर मुझे याद आता है, अच्छा अच्छा, पहले जमाने में लोग ऐसे बोलते थे। But Goa's Hindu history, Karnataka's Hindu history, Tulunadu's history is different. Her area में, एंड वी डोंट, अनफॉर्चुनेटली वो people don't know this, so they think वो जो, you know, अभी the moment you tell me Ambedkar ji ने कहा है तो I get very scared, because अगर कुछ मैं बोल दूं गलत से तो फिर इमीडिएटली आपने Ambedkar, and that becomes very scary nowadays.
Political repercussions.
आजकल के ज़माने में सबको चिल्लाना बहुत आसान है। मेरे पुराने tweets जो मैंने डिलीट कर चुके हैं अभी भी लोग देखते हैं, इंक्लूडिंग योर बॉस, because आपने दस हजार साल पहले ऐसे बताया था, आप बताइए कटघरे में हमको डाल देते हैं सब लोग। और हम बोलते हैं कि भैया हमारे शास्त्रों में भगवान कयामत का कॉन्सेप्ट है ही नहीं है सनातन धर्म में, कयामत तो है ही नहीं, भगवान तो
सर वो हिंदू और सनातन धर्म का जो डिफरेंस मैंने पूछा, जो अभी बार बार बात होती है पॉलिटिकल डिस्कोर्स में, क्या उस पर कुछ कहना चाहेंगे दो मिनट के?
देखिए वो सब नेता लोग हैं, राजनीति लोग हैं, जीतना चाहते हैं। जब स्पर्धा होती है वहां सरस्वती नहीं होती है। उनको जो बोलना है अग्री कर लो ना, हाँ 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 तुम बड़े हो। शास्त्र नहीं है उनके पास। ये सनातन शब्द कहाँ से आता है?
एक एक करके, एक
आ, सर राम को आ, केंद्र में रखते हुए आपने किताबें लिखी हैं, सीता में अलग तरीके का चित्रण है। मेरे दो सवाल हैं। एक कि भारत में 300 तरीके की Ramayana है अलग अलग प्रकार की, तो क्या उन सब में कोई एक बड़ा रोचक एक अलग से आप एक अंतर जो उन सब पे लागू होता हो कि ये फर्क है कॉमन जो इन सब प्रकार की रामायणों में है, एक सवाल। दूसरा सर कि राम के दो गुरु थे, वशिष्ठ और विश्वामित्र, तो इन दोनों ने राम के चरित्र निर्माण में और व्यक्तित्व निर्माण में कैसा योगदान किया, धनुषवध और सब पे अगर कुछ कहना चाहें आप।
अभी देखिए दो दो प्रश्न पूछते हैं तो अभी तो <laughs> वो जवान मैं दिखता हूं, मैं जवान नहीं हूं, मैं बहुत बूढ़ा हूं।
अब आगे से एक एक सवाल पूछे, एक एक सवाल।
प्रसंग सर एक ही है तो उसी में जोड़ दीजिए।
हाँ, तो पहली बार जो Ramayana की बात की तो देखिए 300 ऐसे कहने के लिए है। लोक कथाओं में भी कई अलग अलग प्रकार के Ramayana है लोक कथा में। तो जैसे उड़िया, उड़ीसा में लगभग 100 Ramayana है, उनके सब सारे के अनुवाद भी नहीं हुआ है सब। दंडी Ramayana है, भंज Ramayana है, एक Ramayana है जहाँ Usha, you know, Vaidehi Vilas, the pleasure of Vaidehi, तो हर भाषा में हमारे पास अलग अलग प्रकार के, अभी मैं एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताता हूँ। केवट की कहानी हमने सुनी है ना, तो आजकल मेरा इंटरेस्ट क्या है, मैं मूर्तियां देख रहा हूँ। पहले राम की मूर्ति कब बनी थी, तो स्टैच्यू, शिलालेख, you know, carvings, sculptures में। तो एक स्टोरी इंटरेस्टिंग है कि जब वाल्मीकि Ramayana में जब वो गंगा पार कर रहे हैं तो वो कहते हैं कि जो फिश, जो बोटमैन थे ना, वो उनका बड़ा बोट था और बहुत बोट, बोट कई लोग बोट चला रहे थे। तो राम जी जब बोट, बोट में बैठते हैं तो एक बोटमैन नहीं है, मेरा many boatman who are taking him across the river. लेकिन जब मूर्ति में बनाने लगे तो जो आर्टिस्ट है वो बोला कि मैं इतना बोटमैन तो नहीं बनाऊंगा, मैं एक बोटमैन ही बनाऊंगा। तो उससे अभी हम जब Ramayana देखते हैं तो हम बोलते हैं कि केवल एक केवट था, लेकिन जब हम वाल्मीकि Ramayana पढ़ते हैं तो कई केवटकों के बारे में बात होती है, तो अनेक से एक आ जाता है। अभी सच क्या है, दोनों में मजा आता है, क्योंकि ये एक अलग प्रकार से देखना, ये अलग प्रकार। जब हम वाल्मीकि Ramayana पढ़ते हैं तो वहां पे शूर्पणखा का जो डिस्क्रिप्शन है वो बहुत ही भयानक रूप है, लेकिन जब कंब Ramayana पढ़ते हैं तो उसे सुंदर बताया गया है। तो वो भयानक है या सुंदर है? या एक कहानी है कि जब राजा you know एक आ, आ, लोक कथाओं में ऐसे छोटे, जैसे उड़िया Ramayana में है कि रावण एक बार अपने पुष्पक विमान में ऊपर जाता है देखने के लिए कि राम का जो आर्मी है, वानर सेना जो है कितनी बड़ी है, और उसके पास एक बहुत छतरी होता है, बहुत बड़ा छतरी होता है। तो राम जी अपना तीर चलाते हैं और उस छतरी को गिराते हैं। तो उड़ीसा में मशरूम्स बहुत मिलते हैं, मशरूम्स, तो बोलते हैं कि रावण छत्ता, रावण का छतरी है ये, you know. तो कहानी के माध्यम से, या फिर एक कहानी है लोक कथा में कि जब Sita चल, का हरण होता है तो राम बोलते हैं कि Sita कहाँ है, Sita कहाँ है। तो एक हंस होता है जो बोलता है मैं नहीं बताऊंगा। तो राम जी को गुस्सा आता है और वो उसकी गला पकड़ लेते हैं और उसका गला फिर खींचते हैं। तो जब भी आप कोई फाउल होता है जिसका लंबा नेक होता है तो बोलते हैं कि राम जी ने इसका गला खींचा है क्योंकि उसने Sita का लोकेशन नहीं बताया। और फिर जो रूस्टर होता है, रूस्टर को क्या बोलेंगे, चिकन, चिकन को हिंदी में कैसे बोलेंगे, मुर्गा जो होता है, तो मुर्गा कहता है कि आ, आ, मुझे पता है और मुझे पता है ऐसे ऐसे गया, और जैसे जटायु बताता है वैसे ही मुर्गा बताता है।
मुर्गा।
तो राम बोलते हैं बहुत ही अच्छी बात की, मैं तुम्हें सोने का मुकुट दूंगा। तो वो गुस्से आ जाता है, वो अभी भी लोग मेरे मांस के लिए पीछे पड़े हुए हैं, मुझे मेरे पीछे मुझे पकड़ ले, मुझे खाने के लिए सोने का मुकुट दोगे तो और लोग मेरे पीछे भागेंगे, आप प्लीज़ मुझे सोने का मुकुट ना दीजिए। इसलिए राम उनको केवल लाल रंग का मुकुट देते हैं। अब ये लोक परंपरा है।
ये लोक परंपरा लोक कथाओं में से निकलती है कहानी। और मैंने केवल ये ऐसे हजार कहानियां हैं। तो कहानी तो Ramayana हर भारत के हर कॉर्नर में मिलेगा। अगर आप थाईलैंड में जाओ, सबसे पुराना Ramayana का जो पैनल है इंडोनेशिया में जाके मिलेगा, प्रम्बनन में, 800 एडी। आप गूगल कीजिए Prambanan central Java Ramayana panel. बारहवीं शताब्दी में you go to Angkor Wat which is in Cambodia, वहां पे Ramayana का दर्शन, लेकिन वहां पे आपको भक्ति भाव नहीं मिलेगा, वीर रस मिलेगा, भक्ति रस नहीं मिलेगा। जितने भी साउथ ईस्ट Ramayana हैं वहां पे वीर रस मिलेगा, भक्ति रस नहीं मिलता है। भक्ति रस केवल जैसे तुलसीदास जी फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन सेंचुरी में जब Ramayana लिखी गई तो पुराने जो भाष के Ramayana है, जो पुराने नाटक हैं, प्रतिमा नाटक वगैरह, वहां पे आपको भक्ति भाव नहीं मिलता है, वीर भाव बहुत मिलता है, वीर, वीर रस होता है। भक्ति रस आता है केवल fourteen century, fifteen century, sixteen century, Kamba Ramayana से शुरू होता है, तुलसीदास जी की Ramayana में, रामचरितमानस में। तो ये जो भाव आप रामचरितमानस में देखते हैं वो आपको साउथ ईस्ट एशिया में नहीं मिलेगा, संस्कृत काव्यों में नहीं मिलेगा। तो हर चीज़ में कुछ ना कुछ ऐसे देखने को मिलता है। तो ये
जी।
You had another question. हाँ, वशिष्ठ और विश्वामित्र।
वशिष्ठ और Vishwamitra में जी।
I'll finish this. This is very interesting.
दोनों का योगदान।
Vashishtha और विश्वामित्र की कहानी इज, जो वशिष्ठ होते हैं उनको थियोरेटिकल नॉलेज देते हैं आश्रम के अंदर, और विश्वामित्र जो होते हैं उनको प्रैक्टिकल नॉलेज देते हैं, उनको जंगल में लेके जाते हैं। बोलते जंगल में तुम्हें ताड़का का वध करना है, अहल्या का उद्धार करना है। तो एक तरफ वध करना है, एक तरफ उद्धार करना है। राजा का इतना पावर होता है, एक तरफ वो किसी का वध कर सकता है और दूसरी तरफ किसी का उद्धार कर सकता है। तो पूरा स्केल, तो उसका जो बोलते हैं उसे पॉलिटिक्स का नॉलेज दिया जा रहा है कि तुम राजा बनने वाले हो, तो राजा बनोगे तो सोच समझ के हत्या करना, और ये याद रखना तुम्हारे में क्षमता है कि उद्धार कर सकते हो लोगों का, जिसको कोई उद्धार नहीं करता तुम उद्धार कर सकते हो। ये दोनों चीज तुम कर सकते हो। तो ये विश्वामित्र पढ़ाते हैं और वशिष्ठ योग वशिष्ठ पढ़ाते हैं उनको।
जी।
सर एक सवाल ये है कि कई लीलाएं, कई कथाएं ऐसी हैं जिन पर आज के दौर में सवाल उठाए जाते हैं। मसलन अगर हम राम का जिक्र करते हैं तो Sita को वो छोड़ देते हैं, उनकी अग्नि परीक्षा लेते हैं, या कृष्ण वस्त्र चुराते हैं, या सुंदरकांड में एक दोहा है जिस पर बहुत सवाल उठाए जाते हैं, तो इनको कैसे परिभाषित करेंगे?
अब बताइए सुंदरकांड कौन सा दोहा?
ढोर गवार शूद्र पशु नारी सकल ताड़ना के अधिकारी।
तो अच्छा देखिए, पहले तो भगवान की वकालत क्यों कर रहे हो? ये जो आजकल उपन्यास लिखी जा रही है और जो उपन्यास लिखते हैं वो अपने आप को लॉयर्स बना दिए हैं।
मैं हमेशा कहता हूं कि जो सनातन धर्म शब्द इस्तेमाल होता है, सनातन धर्म का मतलब है जिसका शुरुआत नहीं है, जिसका अंत नहीं है, अनादि अनंत। यहाँ पे कयामत का कॉन्सेप्ट नहीं है, यानी कि भगवान न्यायाधीश नहीं है। ये भगवान को न्यायाधीश बनाना ईसाई धर्म में मिलता है, इस्लाम में मिलता है। हिंदू धर्म में भगवान न्यायाधीश नहीं है, लेकिन लेखक अपने आप को न्यायाधीश बना देता है, वकाल, वकील बना देता है और कहता है कि मुझे राम को जज करना है, रावण को। ये कथाएं लिखी गई है हमें वेद का ज्ञान दिखाने के लिए, ना कि उन्हें जज करने के लिए। ये उपन्यास नहीं है, उपनिषद है। तो जब हम राम, Ramayana पढ़ रहे हैं, हमें ये पूछना है कि ये जो कर रहे हैं मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन इसे क्यों पंचम वेद कहा गया है? प्रॉब्लम कहानी में है या मेरे दर्शन में है? अगर अहंकार होगा तो हमेशा प्रॉब्लम कहानी में दिखाई देगी। अगर सरस्वती प्राप्त करना है तो दर्शन कीजिए, ट्राई टू अंडरस्टैंड, कुछ तो हो रहा है, कुछ तो हो रहा है, कुछ तो हो रहा है, ये कहानी के माध्यम से कुछ और बताई जा रही है। रही बात वो जो सेंटेंस की, एक और ये रामचरितमानस की है, तो याद रखिए रामचरितमानस केवल हिंदी बेल्ट की है। अगर आप ये तमिलियंस को पूछें तो उनको समझ में नहीं आएगा आप क्या बोल रहे हो, कन्नडिगा लोगों को पूछोगे तो उनको समझ में नहीं आएगा, तेलुगु लोगों को नहीं पता चलेगा, मराठी लोगों को नहीं पता चलेगा। तो भारत केवल हिंदी, हमको आजकल सबको हिंदी बोलना पड़ेगा, ये तो अभी ज़बरदस्ती हो गई है सब जगह। लेकिन अगर हम ये याद रखना चाहिए कि तुलसीदास जी ने लिखा है और ये किसके मुंह से निकल रहा है कहानी में, बताइए?
समुद्र के,
राम के मुंह से निकल रहा है या वरुण देवता के मुंह से निकल रहा है?
वरुण, वरुण के।
सुंदरकांड में है मुझे ये, ये
एग्जैक्टली, प्रश्न पूछने के समय रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट हमेशा दीजिए और सोचिए कि ये जो सेंटेंस पंक्ति कहां पे लिखी गई है। वरुण देवता राम जी को बोल रहे हैं कि वो डायलॉग बोल रहे हैं, लेकिन काकभुसंडी और राम के बीच में एक और डायलॉग है जहां अभी मुझे exact Sanskrit, I don't know the Ramcharitmanas, तो I hope some troll doesn't attack me, but वहां पे लिखा है नर नपुंसक नारी या जीव चराचर कोई, सर्व भाव कपट तजे मोह परम प्रिय होई। ये राम जी के मुंह से निकलता है। अभी ये पूछिए आपको वो डायलॉग कैसे याद हुआ और ये डायलॉग क्यों नहीं बताया गया जो राम के मुख से निकला? नर नपुंसक नारी या जीव चराचर कोई। अब देखिए मैं हिंदी बेल्ट का नहीं हूं, लेकिन चूंकि मैंने ये लाइन बहुत लोगों ने पूछा, मैंने रिसर्च किया। वरुण देवता के मुंह से निकली हुई वाणी जो तुलसीदास जी लिख रहे हैं, तो पहली तो तुलसीदास जी लिख रहे हैं, वरुण के मुंह से निकाला जा रहा है। राम कुछ और बोल रहे हैं वही काव्य में, वही रामचरितमानस में, लेकिन किसी को नहीं पता। नर नपुंसक नारी या जीव चराचर कोई, क्यों? अभी इसमें पॉलिटिक्स दिखाई दिया।
जो पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट है उसको इमीडिएटली पॉलिटिक्स समझ में आएगा, तुम लेफ्ट विंग हो।
जी, और कोई सवाल? हाँ,
अभी सर आपने बहुत सारे तरह के Ramayana बताए, उसमें भक्ति रस है, वीर रस है, ये सब चीज़ें हैं।
जी जी,
तो अगर आज कोई रावण को कुछ जैकेट पहनी हुई है लेदर का दिखा देता है, या द्रौपदी आदि पुरुष का, आदि पुरुष, और द्रौपदी के कंधे पे अगर टैटू बना हुआ है, तो अगर इतनी सारी तरह की Ramayana लिखी जा सकती है तो ये भी हो सकता है, तो ये
आदि पुरुष का संदर्भ है आपका।
देखो राजा के हाथ में तलवार है, जो राजा कहेगा वही सही है।
कितना सही?
हमेशा याद रखना, अगर तुम्हें राजमहल में रहना है सभा चातुर्य सीखना पड़ेगा। राजा के हाथ में तलवार है, जो राजा कहेगा वह सही, लेकिन वो राजा को कभी सरस्वती की प्राप्ति नहीं होगी।
जी, सर्वचौक।
सर सर हनुमान जी के जन्म स्थान को लेकर काफ़ी विवाद है सर। अरुणाचल वाले अपना दावा पेश करते हैं, कर्नाटक वाले अपना, महाराष्ट्र में अपना है, गुजरात
हाँ हाँ,
तुम क्या चाहते हो, किस राज्य में इन पे मुकदमा चाहते हो, बस ये बता दो। तो वो उसी के खिलाफ।
नहीं, नेपाल में भी बताया जाता है, हरियाणा, तो इसमें मतलब आपके हिसाब से कहाँ?
महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश। जी,
देखिए राम तो दिल में बसते हैं, मेरा राम तो दिल में बसता है, तो हनुमान जी का जन्म भी मेरे दिल में हुआ है। आप उसको भूगोल में ढूंढ रहे हो, इतिहास में ढूंढ रहे हो, मैं उसे चित्त में ढूंढ रहा हूं। जो चित्त में उसको पाएगा उसे वेद का ज्ञान मिलेगा।
मोको कहाँ ढूंढो रे बंदे। जी,
सर इसमें मैं एक चीज़ और जोड़ रहा हूँ, स्थान के अलावा जाति को लेके भी होता है। योगी जी ने भी बोला था चुनाव से पहले कि उनकी जाति दलित है, तो आपकी नज़र में उनकी जाति क्या थी?
देखो जो मरवाना चाहते हो ना, लेकिन सभा चातुर्य हम भी जानते हैं, जहां भगवान होते हैं वहां जात नहीं होता, भगवान के सामने जात नहीं होता, जहां अहंकार होता है वहां जात होता है, छुआछूत। देखिए जहां आत्मा होगी वहां वर्ण व्यवस्था नहीं होगी। वर्ण व्यवस्था धर्मशास्त्र से आता है, आत्मा का ज्ञान उपनिषद से आता है, ये दोनों बैलेंस करते हैं। तो हमारा अहंकार होता है कि जिसके पास पैसे नहीं है तो वो अपने अहंकार के लिए वो कहेगा कि तू तो छोटी जात का है, यू आर इंफीरियर। तो ये अहंकार की बात है। जब भी कोई जात की बात करता है तो उसमें सरस्वती नहीं है, वो इनसिक्योर आदमी है और कुछ नहीं है उसमें। लेकिन मैनेज करना पड़ता है बिकॉज ऐसे लोग कंट्रोल करते हैं सब पूरी दुनिया को, हाथ में तलवार है उनका। तो these are real issues that we have to handle, but they can only be handled when you can have an honest conversation. अगर विवाद से प्रॉब्लम कभी सॉल्व नहीं होगा, संवाद से प्रॉब्लम सॉल्व होता है, उदारता से सॉल्व होता है, भाषण से नहीं। भाषण देना आसान है, कॉपी पेस्ट कर लो, मिल जाएगा आपको। उदारता, उदार बनना, सब देखिए स्पिरिचुअलिटी का केवल एक प्रूफ है, आप कितना दान देते हो।
भाषण सभी देते हैं, दान बहुत कम देते हैं। दिगम, हमारा देश पैगंबरों का देश नहीं है, हमारा देश दिगंबरों का देश है। तो दिगंबर का मतलब क्या है? जो सब कुछ दान में दे देता है, कुछ नहीं है उसके पास। दिगंबर, इसका मतलब it not to be taken literally, ये रूपक है। Somebody will suddenly start to do some weird thing and say Devdutt is responsible. आजकल बहुत डर लगता है, you know? और स्पेशली आप जब प्रेस के ऐसे बुलाते हो मुझे, मुझे तो लगा घेराव हो रहा है यहाँ पे। तो <laughs> because nowadays इसी क्या हुआ है, सरस्वती की बातें,
देवदत्त जी, हम लोग संवाद की Lallantop में उस परंपरा को जीवित रखने की अपने तई बिना किसी अहंकार के कोशिश कर रहे हैं, जिसमें हम किसी विधा के विद्वान को बुलाएँ, उसके सामने पूरे सम्मान के साथ अपने हिस्से के संशय रखें, ताकि हम उनके साथ संवाद के ज़रिए अपने आप को समृद्ध कर सकें ज्ञान के तजुर्बे के ज़रिए। तो होता होगा कहीं ये कि बुला के मैं devdutt pattanaik से चार ऐसे कमेंट निकलवा लूँ कि सुर्खियाँ बन जाएँ ब्रेकिंग न्यूज़ पर। हमारा, आप बिल्कुल निश्चिंत रहें, आपने इतनी देर संवाद किया है। हमारा तो मकसद ये होता है कि हमें बहुविध ज्ञान मिले ताकि हम और उदात्त हो सकें अपने चिंतन और दर्शन में। Please continue.
that's good, rare but good. The thing is because इससे वृद्धि नहीं होगी, जो विवाद से वृद्धि नहीं होती है। uh, अगर वृद्धि करना है जिंदगी में, then you have to listen to people and you have to talk and learn from people. And in life relationships में ज़्यादातर रिलेशनशिप टूटते क्यों हैं? क्योंकि लोग विवाद करते हैं। बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड रिलेशनशिप हो, पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप हो, विवाद होता है कि मैं सही तुम गलत, मैं सही तुम गलत। संवाद में होता है कि हम बोलते हैं कि नहीं तुम भी सही मैं भी सही, तुम्हारा दृष्टिकोण अलग मेरा दृष्टिकोण अलग। याद रखिए हमेशा, richest man in India is a Jain and Jain philosophy is Anekantavada. It is the best idea in the world. Bharat में अनेकांतवाद and it's a very powerful idea. और जैनियों में दिगंबरों की पूजा होती है। ऑलवेज आस्क योरसेल्फ, जो श्रीमंत होते, इतना श्रीमंत कम्युनिटी है, उनको वो दिगंबर की पूजा क्यों करते हैं? हम बौद्ध धर्म के बारे में बहुत बात करते हैं, लोग ये भूल जाते हैं कि जैन परंपरा जो भारत में है वो हमेशा कहेंगी कि जो श्री, जो पैसा है तुम्हारे पास, it has no value, तुमसे बड़ा सामने बैठा हुआ है महावीर, तुम जितना भी अचीव कर लो लाइफ में, तुम्हारी मूर्ति कोई नहीं बनाएगा, उस दिगंबर की हम बनाएँगे। Because दिगंबर ने सब कुछ, क्योंकि तुमने केवल पाया है, इन्होंने उसको दान में दिया है। So this is for two three thousand years हमारे देश में, आप जितने भी भारत के जितने कॉर्नर में जाओ, वहां पे आपको हमेशा मिलेगा लंबे लंबे। और you know, हम जब आख्यान की बात करते हैं, केवल Ramayana Mahabharat की लोग बात करते हैं, कोई जैन परंपरा की बात ही नहीं करता, अगम शास्त्र की बात नहीं करता। Jain Ramayana is different, Jain Harivansh is different. वहाँ के महापुरुष की स्टोरीज 363 महापुरुष होते हैं वहाँ पे। वहाँ का कृष्ण की स्टोरी अलग है, वहाँ का राम का स्टोरी अलग है, चक्रवर्ती की स्टोरी अलग है, तीर्थंकरों की स्टोरी अलग है। इतनी स्टोरीज हैं जैनों में, and I feel so bad कि लोग ये पढ़ते नहीं, या जब हम जाटक कथाओं के बारे में पढ़ते नहीं हैं, तो आर नॉलेज इज केवल because I think somewhere वो हिंदी डोमिनेशन इतना हो गया है कि, और क्योंकि अयोध्या, मथुरा, काशी सब गंजेटिक प्लेन में है, तो nobody is interested in Orissa, Bengal, Bengal छोड़ उसके ऊपर तो लोग बैठे हुए हैं, लेकिन कर्नाटका अभी लकीली कंतारा फिल्म आ गया है, उससे वजह से at least some people know कि साउथ इंडिया में पुष्पा फिल्म, ये जितने भी नए नए फिल्म्स आए हैं, at least we are looking at another country. So I think this is what we should as a country, we are very lucky, हमारे पास इतना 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 वैरायटी है, इतना वैरायटी है, and we should figure out we should be, Lakshmi हमारे पास आनी चाहिए क्योंकि हमारे पास सरस्वती है। प्रॉब्लम किधर है, क्यों नहीं आ रही है लक्ष्मी हमारे देश में? अहंकार। तो वो अहंकार ही प्रॉब्लम है। तो we have to learn. Japan was so poor it has become rich, Korea has was so poor it has become rich, क्योंकि उन्होंने अपने संस्कृति को अपनाया, एक्सेप्टेड it. हमारे अस्तित्व, to accept it, not to be proud of it.
स्वत्व को पहचाना और फिर विकसित किया।
Don't be proud. मुझे घमंड वाली भाषा से कुछ नहीं होता है, घमंड से थोड़ी ना पैसा मिलता है। आप मारवाड़ी से पूछो, वो कहेगा कि अगर बाजार में जा रहे हो तो नाक घर पे रखो, तो वहां विवाद मत करना, हमेशा संवाद करना। संवाद से तुम्हें पता चलेगा मार्केट में कौन सा गुड सर्विसेज देना पड़ेगा, कैसे मैनेज करना पड़ेगा। So I really really believe in you know Indian philosophy is just outstanding. हमारे पास you know China के पास कन्फ्यूशियस की बात करते हैं, कन्फ्यूशियस बात करते हैं, लेकिन वो दीवार के चारों तरफ दीवार बना के रहे हैं, डरते हैं दीवार के बाहर आना। You know fire wall होता है, ग्रेट वॉल होता है। You know today you met me, I would have loved if you had asked me questions more and more on Japanese mythology, Chinese mythology, American mythology, African mythology. किताब वो भी मैं पढ़ता हूँ, लेकिन सबको सिर्फ Ramayana Mahabharat की चिंता है। But there is so much to learn. जब तक आप दूसरों के बारे में नहीं सोचोगे तुमको पता नहीं होगा internationally how to deal with them. When I talk to a Harvard professor, मैं कैसे बात करता हूँ? When I talk to somebody in Beijing, how do I talk to them? कैसे चाइनीज को कैसे समझाऊं भारत के बारे में, कैसे समझाऊं कि I remember I was talking to this Chinese businessman that come to Bombay, तो उन्होंने कहा कि I said sir you believe China will rule the world, और पूरा रूम ने कहा yes yes yes. I said which language will you speak? They said Chinese. तो मैं हंस पड़ा, <laughs> सर ऐसे थोड़ी ना होता है। तो मैंने उनको इंडिया रूपी नोट दिखाया मैंने उनको, और बोला बोलो कितने लैंग्वेजेस हैं हमारे करेंसी में, और फिर मैंने उनका युआन उठाया और बोला बोलो कितने लैंग्वेजेस है आपकी करेंसी में, और बोलो कौन जीतेगा।
और क्या जीतना अनिवार्य है? ये स्पर्धा तो नहीं है। एंड फिर रूम शांत हो गई। And then they came back and said, अभी हम हमारे देश में हम बोलते हैं कि भारत, दो शब्द इस्तेमाल करते हैं भारत के लिए, एक है लुआन, ये पागलों का देश है, सब कुछ उथल पुथल होता है, और दूसरा है सुखावती, सुख चाहिए तो भारत की तरफ जाओ। हम भूल गए, पूरा देश हमें देखता है कि हम सुखावती है, बुद्ध की दुनिया है ये। But we have to understand, when you read Buddhism for example, did you know some of the biggest businessmen in India were from the Buddhist community? Silk Road was controlled by Buddhists. Cotton Road was controlled. So, you know, these things are exciting to me. And I think that is what I love doing. इसलिए कभी-कभार ट्वीट भी कर लेते हैं हम मजाक में, जब हम फ्रस्ट्रेटेड है, फ्लाइट नहीं मिल रहा है, अभी क्या करें, चलो किसको चढ़ाते हैं, आज बिंदी वाली मैडम को अटैक करेंगे, तो <laughs> उसको अटैक कर लो अभी, तो अटैक कर लो। Because जैसे मुसलमान बोलते कि हिजाब हिजाब हिजाब, तो कोई इंडिया में बोलेगा बिंदी बिंदी बिंदी, ऐसे नहीं, क्या कर रहे हो यार, लक्ष्मी नहीं है, लोग भूखे हैं हमारे देश में। वैकुंठ बनाओ, रामराज्य बनाओ सचमुच में।
जी, पहले हाथ ऊपर करिए, किसके किसके सवाल बाकी हैं? हाँ, क्योंकि now we have to wrap up as well. Ji,
sir, आपने रामराज्य की बात करी, एक, अ, जो लाइन मुझे याद आती है, अ, बंदऊ Sita रामपद जिन्हीं परम प्रिय खिन्न। तो ये लाइन ये बताती है कि मैं भग-, उन भगवान श्री राम की पूजा करता हूँ जिन्हें दुखी लोग पसंद हैं। क्या इसे मैं गलत परसीव कर रही हूँ या इसका मतलब यही है?
इसे देखिए,
एज you said कि बहुत ही नॉर्थ सेंट्रिक और रामचरितमानस सेंट्रिक क्वेरीज हैं।
नॉर्थ सेंट्रिक ये, ये मा-, the point is, सारे देश में, भारत में जब हम तपस्वी राजा की बात करते हैं, केवल राम का नाम आता है। लोग राजा बनना चाहते, जितने भी नेता है हमारे देश में वो राजा बनना चाहते हैं, कोई तपस्वी राजा नहीं बनना चाहता। तपस्वी राजा is the key thought in Ramayana. तपस्वी राजा का मतलब क्या है? तपस राजा होता है जो धन क्रिएट करता है, और तपस्वी होता है जो डिस्ट्रीब्यूट करता है। So there is wealth creation जिसको हम कैपिटलिज्म बोलते हैं, and there is wealth distribution जिसको हम सोशलिज्म बोलते हैं। तो तपस्वी राजा इज, अभी आप दुखी हो कि भैया मेरा बिजनेस नहीं हो रहा है, तो कैपिटलिज्म, तो राजा तुमको सपोर्ट करेगा, एक अपॉर्चुनिटी क्रिएट करेगा ताकि तुम धन बना पाओ। तुम दुखी हो कि मेरे पास जॉब नहीं है, मेरे पास खाना नहीं है, तो फिर अभी सोशलिज्म आ गया, तो तपस्वी राजा कहेगा कि धन बना है यहाँ पे, उसको डिस्ट्रीब्यूट कैसे करे, उसे सर्कुलेट कैसे करे, क्योंकि जो धनी है वो धन बनाते रहे, लेकिन वो दानी भी बनना चाहिए। केवल धनी जब तक दानी नहीं बनेगा तब तक रामराज्य का निर्माण नहीं होगा। लेकिन आजकल आप एमबीए कॉलेज में जाओ, मेरा लेक्चर होता है कि अच्छा, how many people think of contentment, संतोष, तो रूम हंस पड़ती है।
वो महत्वाकांक्षा की बात करते हैं, वो महत्वाकांक्षा की बात करते हैं, वो कभी संतोष की बात नहीं करते। And that is why the world is facing so many problems. अभी दुनिया को तपस्वी राजा की जरूरत है। बहुत राजा है दुनिया में। देखो how is that Elon Musk behaving, राजा है वो, तपस्वी राजा नहीं है। You see Jeff Bezos, राजा है, तपस्वी राजा नहीं है। चाइना का किंग को देखो, जी, राजा है, तपस्वी राजा नहीं है। भारत की तो छोड़ ही दो, लेकिन तपस्वी राजा बनना बहुत मुश्किल है। इसलिए दिगंबर की पूजा करना आवश्यक है। दिगंबर शिवजी दिगंबर है, तीर्थंकर दिगंबर है। ये Digambar concept is so difficult, but जब तक तुम संतोष की बात नहीं करोगे, reinvesting in the market. I mean, I'm using these words, dan, but it can be used in a very cheesy way. The problem is, मेरी हिंदी भी it's not that good. In English, I, you know, how do you turn generosity into investment? You know, these are the idea. How do you turn trade into raid? You know, these are, मैं business lectures देता हूँ. I am not interested. मेरा आध्यात्म से मुझे लक्ष्मी के ज्ञान मिलता है. मैं जब सरस्वती की बात, I am really made my money by talking to the business community because I genuinely believe in wealth. Because हमारे देश में जब हम मंगल कहते हैं, मांगल्य मांगल्य, इसका मतलब है लक्ष्मी आनी चाहिए अपने इच्छा से। You don't grab हर। तो जैसे रावण Sita को you know हरण करता है, that is grabbing market share, that is grabbing. I mean, your business team will talk, that is not business, मांगल्य नहीं है वो। सो these concept, जब हम राजा राम की बात करते हैं, लोग तपस्वी राजा की बात करते हैं। He helps me become rich, but he also enables me to invest and reinvest in the market so that मैं सबका उद्धार कर सकूं। Because जब तक पैसा नहीं होगा आप उद्धार कैसे करोगे? You need money for the market. Market में तो उद्धार तो करना ही पड़ेगा। तो I meet rich people all the time, rich people, powerful people, नेता, बाप रे बाप, कोई संतोष की बात नहीं करता, सब विष्णु बने हैं। अब दुर्योधन दिखाई देते हैं। अपने आप को राम बोलने वाले हमेशा दुर्योधन होते हैं, अपने आप को कृष्ण बोलने वाले हमेशा रावण होते हैं। एंड ये सच है, and you can see it everywhere. तो उनसे बात करता हूं तो मुझे डर लगता है। अगर रा, राजा राम मेरे सामने होते तो मैं एनर्जाइज होता, क्योंकि वो रघुकुल के हैं, ही सूर्यवंशी। सूर्य क्या करता है? एनर्जी देता है आपको। आप एक भी राजा के पास जाके go into one of their meeting, secretariat में जाके बात करो, डर लगेगा, आपका पूरा खींच लेगी तुम्हारी एनर्जी, ब्लैक होल के जैसे।
तो इसलिए राम राज्य हमें नहीं मिल रहा है। जो आप बोल रहे हैं वो जो भाव है, I didn't understand everything, but जो भाव है राम का, इस तपस्वी राजा कि when you go into his room you should feel energized and you should say I will earn money and I will distribute money. I'll be a great capitalist, but I'll also think socialism. I'll think both. This जो ऋतु का चक्र होता है, I have to be rich, but मैं दानी भी बनूंगा, तो मैं धनी भी बनूंगा और दानी भी बनूंगा। केवल धनी बनने से वो तो आधा हो गया, अर्ध सत्य है वो। सो यू हैव टू, धन इज इंपॉर्टेंट. धन लक्ष्मी के बिना तो घर नहीं चलेगा।
जी।
सर, हम इतनी देर से अलग-अलग स्कूल ऑफ थॉट्स और अलग-अलग चीज़ों के बारे में, मेथड्स के बारे में, सबके बारे में बात कर रहे हैं। जब अ, सरस्वती की प्राप्ति की बात आती है, मेरा जै, मेरा जैसा इंसान, मैं चाहती हूँ तमाम चीज़ें पढ़ना, बट व्हेन इट कम्स तो बहुत ओवरवेलमिंग भी हो जाता है कभी-कभी। तो क्या कोई एक कोई तरीका है कि उसमें से क्या चूज़ करे, और मैं बेस्ट तरीका नहीं, कोई बेहतर तरीका। और दूसरी चीज़ इसी में आता है सवाल कि ताओइज्म और ज़ेन बुद्धिज्म पर आप क्या कुछ कहना चाहेंगे?
अभी देखिए, बहुत बड़े बड़े and completely different questions, but reading के लिए ना द सिंपल मेथड इज, आप हमेशा, मैं हमेशा क्वेश्चन लिस्ट बनाता हूँ कि मुझे जब मैं किताब में जा रहा हूँ मेरे मन में प्रश्न क्या है। I always make those questions and then I enter the book, and then suddenly I am able to और I spend a lot of time, जैसे मैंने कहा इंडेक्स पेज में और टेबल ऑफ कंटेंट, कि किताब का रचना कैसे की गई है, what is the what is the architecture of the book, so that I can read it very fast. But of course वो प्रैक्टिस भी होता है। अभी देखिए, मैं as I said, I may look young but I am very old. It's like जो जिम जाता है, पहले दिन जब जाता है ना तो उसको बहुत, he hates the gym, but एक साल बाद वो तो आराम से जिम में चला जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होता। वैसे ही किताब का जिम होता है, पहले दिन जब आप किताब उठाते हो तो it's horrible, but then gradually figure out techniques, tips. जो रेगुलर जिम जाते हैं दे विल टेल यू नहीं मुझे जिम की जरूरत भी नहीं है, I can do it anywhere. They very same thing happens with books, you have to figure out a method, but curiosity, जिज्ञासा जब तक नहीं होगी, क्यूरियोसिटी नहीं होगा, तब तक किताब नहीं चलेगा। यू हैव टू बी, क्योंकि मैं क्यों इस किताब को उठाया हूँ, यू नो, वो एंटरटेनमेंट के लिए ठीक है, एंटरटेनमेंट के लिए अलग बात है, ये क्यों किताब उठाया हूँ। So you have to figure out why you are reading this book, why you picking out this books, that's important.
Hello Devdutt, uh, मेरी एक पुरानी जिज्ञासा है, आ, राजेश और सिद्धांत ने इस बारे में आपसे पूछा था इससे संबंधित। आ, मैं ये जानना चाहता हूँ कि हमें ईश्वर क्यों चाहिए, मतलब, और मैं इस विद रिस्पेक्ट टू जो भी आख्यान है, जो भी सांकेतिक सत्य बताने के पर्सपेक्टिव्स हैं, उन सबका मैं सम्मान करता हूँ, उसके बावजूद मैं पूछ रहा हूँ कि हमें ईश्वर क्यों चाहिए?
क्योंकि हम में दानी बनने की शक्ति नहीं है, इसलिए हम किसी दूसरे सोर्स से चाहते कि वहां से शक्ति मिले ताकि हम दानी बन सके। The most difficult thing in this world is being generous.
We can't be generous, हम देना नहीं चाहते, लेना चाहते हैं। तो इसलिए हम कहीं दूस, you know, we look for an ex, हम आउटसोर्स करना चाहते हैं। ईश्वर इज बेसिकली आउटसोर्स्ड। याद रखिए कि उपनिषद में हमेशा कहेंगे अहम ब्रह्मस्मि तत्वमसि, इसका मतलब है मेरे भीतर देवता है, तुम्हारे भीतर भी देवता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि मैं तुम्हें खाना दे सकता हूं, तुम मुझे खाना दे सकते हो। तुम भूखे हो, मैं तुम्हें खाना देता हूं, मैं भूखा हूं, तुम भी मुझे कुछ दे सकते हो। लेकिन ये करना, आप कोई भी रिलेशनशिप देखिए कितना डिफिकल्ट है, क्योंकि आप जो परोसते हो सामने वाला खाना नहीं चाहता और तुम्हें जो चाहिए वो मिलता नहीं है। तो हमें लगता है कि कौन हमें परोसेगा, तो हम भगवान की तरफ देखते हैं।
नहीं, लेकिन जैसे मैंने आपकी इस कहानी से और इस,
कोई
इस, इसमें
हाँ, जैसे आपकी इस कहानी से मुझे ये समझ में आ गया, और भी इस तरह की कहानियाँ और भी आख्यान उससे समझ में आ गया। इनविजिबल हैंड क्यों चाहिए जो इस दुनिया को चलाए, जो इस,
क्यों नहीं दूसरों को, तुम्हें नहीं चाहिए, दूसरों को चाहिए। सब तुम्हारे बारे में नहीं है ना।
व्यक्तिगत चुनाव है ना।
हाँ, हाँ, मतलब
See, life is not just about what you want, it is never going to be same. हर आदमी को नूडल नहीं पसंद आएगा ना, हर आदमी कोई को, किसी को पनीर चाहिए, किसी को मच्छी चाहिए, किसी को वेज चाहिए, नॉन वेज चाहिए, अंडा चाहिए। वैसे ही भगवान के अलग-अलग रूप होते हैं। कोई सगुणी होता है, कोई निर्गुणी होता है, किसी को देवता नहीं चाहिए, कोई नास्तिक होता है। विभिन्नवाद। तुम्हें नहीं चाहिए invisible hand, good for you, but others need it ना। तुम महान हो, इसलिए शिवजी को देवी बोलते हैं ना कि आप महादेव हो, लेकिन बाकी लोग महादेव नहीं है ना। तो आप अपने आप को महादेव बल्कि पहाड़ के ऊपर बैठ गए, लेकिन जो बाकी लोग हैं वो गधे नहीं हैं, they are also humans. योगी का वैल्यू क्या है अगर वो भोगी को हेल्प ना करे, और भोगी का यूज क्या है अगर वो योगी का हेल्प ना करे। So this is what, so we have to understand कि people around you will not think like you, that doesn't make them foolish. You have to empathise कि दर्शन करो, क्यों चाहिए उसको इनविजिबल हैंड, और फिर सहानुभूति आएगी। वो insecurity, what makes us go into social media and be nasty. पहले जमाने में सोशल मीडिया नहीं था तो लोग बाथरूम में जाते थे और बाथरूम के पीछे लिखते थे गंदे गंदी चीजें। जितने भी पब्लिक टॉयलेट्स होते हैं, तो फिर अमेरिका में किसी ने बोला कि अरे तुम टॉयलेट के पीछे क्यों लिख रहे हो, मैं तुम्हें एक Twitter बना देता हूं, तुम वहां पे जो भी गाली गलौज करना है लिख लो, और सुपर हिट हो गया। कितना 44 बिलियन डॉलर्स, वही काम जो तुम बाथरूम के नीचे लिखते थे। It's just that. But देखिए कैसे उसने एक चीज को मोनेटाइज किया है।
आखिरी सवाल, नहीं लेट, अभी बहुत टाइम रन हो रहा है, सॉरी मैंने इसीलिए पूछा था ना किसको किसको पूछा।
अ, आपने कहा सिंबल्स की भी क्या कुछ कहानी होती है, क्योंकि अक्सर मैंने बचपन में सुना है जब हम स्वास्तिक बनाते हैं और स्वास्तिक कभी गलत बन जाता है तो मेरी माँ हमेशा मुझे डांटा करती थी कि स्वास्तिक गलत नहीं बनाते। तो क्या ऐसा भी कुछ सिंबल्स का भी कुछ मतलब है माइथोलॉजी में, हिंदू माइथोलॉजी में?
हर भाषा में जैसे देखिए प्रतीकों के माध्यम से हम बात करते हैं। लिखने के पहले हम प्रतीक बनाते थे, जैसे चक्र बनाए, ये जो शिवजी का होता है तो अभी देखिए शिवजी का जो सिंबल है वो तीन भस्म से तीन लाइन होता है। तो ये पूछिए भस्म से क्यों बनाया गया है, तीन लाइन क्यों, हॉरिजॉन्टल क्यों है? हॉरिजॉन्टल हिंदी में क्या बोलेंगे? हॉरिजॉन्टल, सॉरी, क्षैतिज, very heavy.
क्षैतिज, क्षैतिज बहुत संस्कृत शब्द है।
So horizontal lines three parallel है, तीन क्यों, चार क्यों नहीं? तो जब आप चिंतन करोगे इसके ऊपर सडनली उसका मीनिंग समझ में आ जाएगा। और फिर विष्णु का सिंबल वर्टिकल क्यों होता है और वो चंदन से क्यों बनाया गया है? तो देखिए हर चीज में कुछ ना कुछ एक्सप्लेनेशन होता है, कोई गलत और रॉन्ग सिंबल ऐसे कुछ नहीं होता है। जब कोई बोलता है ये गलत है तो पूछना है आपको कैसे पता है, बिकॉज गूगल में तो नहीं बताया ये सब। तो जैसे स्वस्तिक सिंबल कहाँ से आया है उसका you know many many stories and I can keep telling you, but let's look at this. ये दो सिंबल को देखते हैं क्योंकि ये बहुत पॉपुलर है, शिव जी का सिंबल और विष्णु का सिंबल। शिव जी को हम संहार करते हैं, वो उसने काम का, ही हैज डिस्ट्रॉयड कामदेव, तो उसने भस्म कर दिया। तो जो भस्म होता है, आप भस्म को भस्म नहीं कर सकते, तो ये आत्मा का चिन्ह है। जब सब कुछ टूट जाता है तो क्या बचता है? आत्मा बचता है। तो जो राख होता है वो आत्मा का चिन्ह है। राख देख के अगर आप राजा को जला दोगे और एक चोर को जला दोगे, दोनों के राख एक जैसा दिखेगा, क्योंकि आत्मा में कोई फर्क नहीं है। इसलिए राख को हम बहुत शुभ मानते हैं। और फिर वाई हॉरिजॉन्टल? क्योंकि शिवजी महादेव हैं, वो कुछ नहीं करेंगे, वो लेटे रहेंगे। काली उनके सामने आके नाचती है कि उठो कुछ करो, और बोलते नहीं मुझे कुछ नहीं करना है। वो कुछ ले लेते हैं, अभी बोल नहीं सकते क्या लेते हैं, मस्त बैठे रहते हैं। तो हमेशा हॉरिजॉन्टल होगा। और तीन क्यों होगा? क्योंकि ये तीन शरीर है हमारे, स्थूल शरीर, कारण शरीर, सूक्ष्म शरीर। ये तीन शरीर जो त्रिपुर, अभी देव दिवाली गई है जिसको त्रिपुरी पूर्णिमा बोलते हैं, तो त्रिपुर का ध्वंस करने वाला, ये त्रिपुर का मतलब क्या है? हाँ, जिसे हमारा मानसिक दुनिया, हमारा शारीरिक दुनिया और हमारा सामाजिक दुनिया, हम तीन दुनिया में रहते हैं। एक मानसिक जो प्राइवेट होता है, शारीरिक दुनिया जिसे हम खाना देते हैं, जिम में जाते हैं, भोग विलास करते हैं, और तीसरा होता है सामाजिक दुनिया जिसमें हम जीते हैं। ये तीनों दुनिया का वो ध्वंस कर देते हैं, बोलते कुछ नहीं करना है हमको, हम लेटे रहेंगे।
लेकिन विष्णु कहेंगे कि भैया ऐसे तो नहीं होगा दुनिया, दुनिया में तो कुछ करना पड़ेगा, उद्धार करना पड़ेगा, लोगों को हेल्प करना पड़ेगा। तो लकड़ी को जलाने से राख बनता है, तो वो चंदन का लकड़ी लेते हैं और उसको पानी डालते हैं, तो आग और पानी, और पानी को वो पीसते हैं, पीसते हैं, और जितना पीसोगे उतना चंदन निकलेगा। और चंदन क्या इंटरेस्टिंग चीज क्या है, चंदन का पहले उसका सुगंध आता है, you can't see it, वो दिखता नहीं है, वो ट्रांसपेरेंट होता है। आप उसको लेते हो तो बोलते हैं ना, जितना काम करोगे उतना चंदन निकलेगा, कर्मण्येवाधिकारस्ते, जितना काम करते रहोगे फिर चिंता मत करो, हो जाएगा, चंदन निकलेगा, लेकिन दिखाई नहीं देता है, नहीं नहीं टेंशन मत लो, आ जाएगा, सुगंध आ रहा है, धीरे धीरे करके वो चंदन आएगा। उसको वर्टिकल क्यों रखोगे, क्योंकि काम करने के लिए आपको लेट नहीं सकते हो, महादेव के जैसे उठना पड़ेगा, कैलाश पर्वत से काशी आना पड़ेगा, तो नीचे आना पड़ेगा, तो इसे हमेशा वर्टिकल होगा। और तिलक भी हम वर्टिकल ऐसे लगाते हैं ना, तिलक को बीच में तिलक होगा, तो तिलक जो होता है ना वो वीर रस का सिंबल है कि करो, लेकिन चारों तरफ उस जो वीर रस के बीच में जो वी होता है, वो चंदन जो होता है वो बोल रहा है कि अच्छा वीर को शांतता के अंदर रखो, रौद्र रूप में मत डालो, हमेशा उसके नीचे एक शांति होना चाहिए, लीला के रूप में वीर करो। लेकिन केवल चंद, ये चंदन लगाने से जो आजकल हिंदी फिल्म हीरोज बनाते हैं उसमें शांत रस नहीं होता है। विष्णु जी का हमेशा शांत रस होता है, राम के रूप में, कृष्ण के रूप में, परशुराम के रूप में। जो आजकल जो वो डीसी कॉमिक वाले इमेजेस बनाते हैं वो that is not, वो चलता है आजकल, कुछ भी चलता है। लेकिन शास्त्र के अनुसार so when you see the symbols, तो हर सिंबल में, जैसे मैंने जस्ट दो सिंबल्स बताए, स्वस्तिक के ऊपर और बातें निकल सकती हैं, कई कई बातें निकल, क्या होता है वो एक सिंबल से, जैसे आपने एक डायग्राम बना दिया, वो डायग्राम से आपके थॉट्स आते हैं, आइडियाज आते हैं, विचार आते हैं, और आपका ब्राह्मण, आपका जो मन है उसमें विस्तार आता है। So you have now learn, hopefully ये कॉन्वर्सेशन से कुछ होता है हमारे भीतर, हमको नई सोच आती है हमारे पास, दुनिया को देखने का तरीका अलग हो जाता है, which is what दर्शन करने से होता है। तो या प्रतीकों से, आख्यानों से, रीति रिवाजों से। तो जब अभी मैंने आग और पानी के बारे में बताया, तो जब अंत्येष्टि होता है तो अंत्येष्टि में हम आग और पानी का इस्तेमाल करते हैं। जब आप, आप लेके जाते हो शरीर को, तो पहले हम आग से जलाएंगे शरीर को, फिर आँख को उठाएंगे, वो जो आ, हड्डी उठाएंगे, वो सब फूल कहते हैं उसको, इन मैनी पार्ट फूल चुनना।
फूल चुनना, फूल चुनना ji.
सो you Take अस्थि विसर्जन करोगे, वापस पानी में जाओगे, अगेन पानी और आग, आग से राख होता है और पानी से चंदन निकलता है। तो और घर बनाने के लिए आप आजकल बोलेंगे ना, बिल्डिंग में इलेक्ट्रिसिटी है और पानी है, इलेक्ट्रिसिटी is अग्नि और पानी is water. तो अभी भी हम वही सोच रहे हैं, लेकिन वो देखो शिव और विष्णु दोनों आ गए, इलेक्ट्रिसिटी आ गया मतलब शिव जी आ गए, और पानी नहीं होगा तो घर कैसे चलेगा।
और दोनों देवी के साथ डील कर रहे हैं। शिव जी को शक्ति को डील करना पड़ता है, विष्णु को लक्ष्मी जी के साथ डील करना पड़ता है। So I mean I can go on and on and on, ये तो अनंत हरि कथा अनंत, तो ये तो चलता रहेगा। लेकिन there is so much knowledge, India is so rich. Saraswati इतनी है हमारे देश में। Twitter छोड़िए, मेरा बुक खरीदिए।
चलो आ जाओ, फटाफट पूछो, आ गया।
अ, जैसा कि अभी आपने कहा कि भक्ति का और हिंदुज़म का जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत ब्यूटीफुल है। इवन आपने एप्पल की बात की, स्टीव जॉब्स इंडिया आए थे and he gained so much from here. लेकिन आज की डेट में, अ, इसके नाम पे पैसे लिए जाते हैं, पॉलिटिक्स होती है और राइट्स होती है। तो as a country where are we lacking? जैसे कि आपने बाकी कंट्रीज़ की बात की, जापानीज़ या चाइनीज़ या अमेरिकन माइथोलॉजी, वहाँ ऐसा क्या हो रहा है जो यहाँ नहीं हो रहा इतना रिच कल्चर होने के बावजूद?
अभी देखिए, स्टीव जॉब भारत आए, वो धनी बने, दानी नहीं बने। तो इतना भी इंपॉर्टेंस मत दो स्टीव जॉब्स को। वही लिया भारत से, धनी बन गए, दानी नहीं बन पाए, मर गए, लोग भूल गए। जंगल का पेड़ कट गया, जंगल को उसकी याद नहीं है। तो इतना भी इंपॉर्टेंस अमेरिकन्स को मत दो। They are not, I talk to the professors there, ऐसे तुमने तो ब-, दुनिया को बर्बाद कर दिया तुम्हारे एमबीए स्कूल्स ने। Climate change, social inequality, look at the presidential elections, nightmare. हम तो गरीब थे, गरीब हैं।
बट डेवलपिंग कंट्रीज में अभी भी नाम आता है ना, जापान, अमेरिका।
हम्म, थोड़ा इसमें बोलिए इसमें।
सी द थिंग इज, वो गरीब, वो अमीर थे, अभी गरीब बन गए हैं। इसलिए किसी को घर में देखिए, पहले जमाने में हम क्या कहते हैं कि जो भी घर आता है उन्हें खाना दो, पेट काट के खाना दो। यूरोप और अमेरिका का प्रॉब्लम क्या है? हमारे घर मत आओ यार, हमारे पास पैसे नहीं है। ये डेवलप्ड नेशंस बोल रहे हैं, ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बोल रहा है कि मेरे घर मत आओ यार, तो मेरा खाना खाओगे। धनी बने हैं, दानी नहीं बने हैं। तो राजा बने हैं, तपस्वी राजा नहीं बने हैं। तुम क्लाइमेट चेंज का प्रॉब्लम कभी नहीं सॉल्व कर पाओगे यूजिंग पॉलिसीज। आध्यात्म की तरफ जाना ही पड़ेगा। आप, every rich man I have met is unhappy, everyone, and I have met a lot of rich people. Private jet में मुझे किसी ने कहा कि दुनिया कितनी बुरी है। प्राइवेट जेट में मैंने किसी के साथ बैठा, life is so unfair Devdutt, life is so unfair, and I am like okay, clearly life is unfair. But यही डायलॉग मैं झुग्गी झोपड़ी में सुनता हूँ, प्राइवेट जेट में सुनता हूँ, बट तुम तो धनी हो, you don't have that, your privilege है तुम्हारे पास, दानी क्यों नहीं बन सकते तुम? You know, दिगंबर की बात करते हो, काशी विश्वनाथ में पूजा करते हो, दर्शन नहीं करते। तो स्टीव जॉब भारत आया, सीखा क्या? दान कर। You read his story, is horrifying man, rude, obnoxious, disrespectful. Just because he's successful doesn't make him a nice man.
So be careful of successful people. वो धनी होते हैं, दानी जब तक नहीं होंगे, दैट इज तपस्वी राजा। मैं 25 साल की जो मेरी तपस्या है ये पढ़ने से, this is the one lesson I learned. तपस्वी राजा इज वेरी डिफिकल्ट। राजा भी बनना है, धनी बनना है, तपस्वी भी बनना है, विच मीन्स दान करने की क्षमता होनी। It's very difficult to do दान, to be generous, not just financially generous, emotionally generous, intellectually generous. It's extremely difficult. आप देखिए जितने भी लोग, अमीर लोग, सक्सेसफुल लोग, पॉलिटिशियंस को देखिए ना, एक बार इलेक्शन जीत गए कितना घमंड, लेकिन हम रामचरितमानस पढ़ते हैं और हम वेजिटेरियन हैं। ये थोड़ी ना सिखाते हैं। केवल वेजिटेरियन है, रामचरितमानस पढ़ते हैं इसलिए हम हिंदू हैं। जब तक तुम तपस्वी राजा नहीं बनोगे तुम हिंदू, हिंदू नहीं हो। नैवेद्य और प्रसाद की बातें नहीं भूलनी चाहिए। And this is something we forget. Hinduism is not about going to the temple और बिल्डिंग अ टेम्पल। शिखर वाला मंदिर बनाया मैंने, हाँ तो क्या हुआ? दानी हो कि नहीं बताओ, कितना दान किए हो? ओ I have given 5% of C S R. Really? Private jet में अनफेयरनेस मिलेगा ही तुमको। And you see this everywhere, trust me, ये मेरा एक्सपीरियंस है। It is very foolish people because Saraswati, Lakshmi है उनके पास, सरस्वती नहीं है। मेरी किताब नहीं पढ़ते वो लोग।
<laughs> ऑन दैट नोट, Devdutt भाई साहब, बहुत, uh, आनंद आया। हम लोग, uh, अक्सर अपने पेशे में और जब नौजवान लड़के लड़कियों से बात करते हैं तो ये बात कहते हैं, क्योंकि वो अक्सर करियर को लेकर सवाल पूछते हैं, तो एक तयशुदा जवाब होता है कि जब आप ऐसे काम में हो कि घड़ी की टिक-टिक आपको न सुनाई दे, तो हमें वो सुख संवाद में मिलता है। आपने संवाद के लिए हमें चुना और हमारे हिस्से की जिज्ञासाओं का आपने तहीं जवाब दिया। पूरी Lallantop टीम आपकी बहुत कृतज्ञ है। Thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you so much, thank you.
Guest in the newsroom में संवाद का सिलसिला चलता रहेगा, आप देखते रहिए Lallantop. शुक्रिया।